Well, good afternoon to all of you. मेरा आवाज क्लियर आ रहा है बेटा सबको? हेलो, मुझे फटाफट बताइए मेरा आवाज आ रहा है क्लियरली सबको? My voice is clear? Am I audible? Yes और नो बेटा, फटाफट बोलिए। मैं आपको कनेक्ट हो जाता हूँ, जस्ट अ मिनट। फटाफट बोलिए। चिराग क्लियर है सर, यशिका क्लियर है, नाजमीन ओके। चलिए। Well, good morning, good afternoon, good evening to all of you. मैं ये तीनों इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये लेक्चर जब भी कोई देखे तो मैं उनके साथ रहूँ। तो दोस्तों आ, हमारा पहला सेशन हुआ जिस जो मोस्टली इंफॉर्मेटिव सेशन था। ओके, मैंने यहाँ GST तो चालू नहीं किया था। पर स्टार्ट करने के पहले एक बात और बता दूं, जो भी स्टूडेंट ने लाइव स्ट्रीमिंग के लिए रजिस्टर किया है, मेरी टीम आज उनको सपोर्ट करेगी। आज नहीं हो पाया तो डोंट वरी, यूट्यूब पे तो मैं लाइव आ ही रहा हूँ। ओके, कल मतलब यही हाँ, आपको प्रोसेस में लाने के लिए ही मैंने ओके ये टाइम लिया है कि जो डेमो लेक्चर्स रहेंगे, जो यूट्यूब पे आपको भी पैरेलल दिख रहे हैं, वैसे एग्जैक्टली आपके सॉफ्टवेयर में लाइव स्ट्रीमिंग में मैं देखूंगा और जो भी कुछ प्रॉब्लम्स जाते हैं हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, सो that जब से यानी पंद्रह फेब से जब मेरा लाइव बैच चालू होगा, ओके लाइव स्ट्रीमिंग बैच चालू होगा, तो आपको कोई दिक्कत ना आ जाए। तो ये फेज थोड़ा बेटा ओके हमारा सॉफ्टवेयर के साथ जुगलबंदी का फेज रहेगा। ओके, इस पीरियड में जो भी आने वाले प्रॉब्लम्स हैं हम सॉल्व करेंगे। फाइनल में बड़ा अच्छे से सक्सेसफुल हुआ तो डोंट वरी, इंटर में भी रहेगा। तो चलिए, good afternoon, good afternoon Vansh, good good afternoon Satyam. Okay, live streaming जो जिसने जो भी स्टूडेंट ने बेटा कनेक्ट किया है, हमारी टीम कोऑर्डिनेट करेगी आपके साथ। Okay, don't worry for that. Shivam, Nazbeen, Yashika, Anshul, good afternoon. Chirag, okay, Tanya, good afternoon. चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, हम कौन से डिस्कशन पे थे, चलो बताइए आप क्या डिस्कस कर रहे थे दोस्तों? कुछ नालायक को याद है क्या आपको? नालायक को मैं प्यार से कहता हूँ, हाँ कुछ याद है आपको? क्या पढ़ रहे थे हम? अरे बोलो, कुछ तो पढ़ रहे होगे ना। हाँ, और मेरा बुक तो बेटा फिफ्टीन फेब के पहले डिस्पैच होगा, one week before, so that कि पंद्रह तारीख को आपको बुक अवेलेबल हो जाए, वो तो तब डिस्पैच होगा। लेकिन मैंने आपको पीडीएफ कॉपी की ये लिंक दी है, इसके पहले के लेक्चर में जाओगे, यानी ओके जो लास्ट सेशन हुआ उसमें डिस्क्रिप्शन कॉलम में मैंने बुक का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम पे आज अपडेट कर दूंगा और आज के ये वीडियो में भी मैं डिस्क्रिप्शन में ओके मैंने दिया हुआ है, वो आपने चेक कर लेना और वहां से डाउनलोड करके आ, हम आगे बढ़ेंगे। हाँ ओके, मासूम, बड़ा बेटा तू बड़ा मासूम है। हम GST डिस्कस कर रहे थे और क्या कर रहे थे? ओके, मेरे लेक्चर में GST के अलावा और क्या डिस्कस करेगा नालायक। ओके, तो यहाँ पे अगर आपको याद होगा तो हम आए थे difference between direct and indirect taxes, जिसमें चलो कम ऑन कम ऑन, मैं अब आपका ध्यान चाहूंगा, मेरे तरफ देखो, फालतू इधर उधर नहीं। वैसे ये टाइम पे आपको, ये एज में आपको इधर उधर देखने की बहुत आदत होती है नालायक, मुझे पता है आप क्या करते हो। ओके, तो इधर इधर, ओके, तो अब ऐसे केस में <clears throat> यहाँ पे चलिए ओके शुरू करते हैं। तो यहाँ हमने देखा था difference between direct and indirect taxes, just start किए थे हमने। ओके, जैसा आपने मेरे साथ शेयर किया था। ओके, हाँ सस्पेंस खोल रहा हूं, मैंने सस्पेंस रखा था और सस्पेंस खोल रहा हूं, पर रुक जाओ रुक जाओ, धीरे धीरे धीरे, कंट्रोल कंट्रोल, हम देखेंगे। तो ऐसे केस में यहाँ पे <clears throat> हमने देखा था कि भाई कोई मेडिटेशन में बैठा है, आंखें खोल दी और आज से क्या तो डायरेक्ट टैक्स लगा दो जिसका बर्डन पास ऑन नहीं होगा। ओके, फिर आंखें बंद की और वापस ओपन हुआ, ओके, और आज से इनडायरेक्ट टैक्स लगा दो। ओके, तो ऐसा तो नहीं है। देखो मैं बेसिक ही पढ़ाने वाला हूँ ये छह दिन, GST कैसे इंडिया में आया, मैं आपको कोई सेक्शन वेक्शन बिल्कुल नहीं पढ़ाने वाला हूँ, कोई स्ट्रक्चर नहीं पढ़ाने वाला हूँ। ओके, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये जो बेसिक है ये अगर आपका पक्का हो जाए ना तो फिर GST आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। ओके, यहाँ यहाँ बहुत आसान हो जाएगा। तो बेटा ये जो बेसिक है थोड़ा स्लो भी चलूंगा, किसी को ऐसा लग सकता है कि सर स्लो चल रहा है। ओके, मेरा पढ़ाने का तरीका है बेटा, पहले स्लो स्लो चलो फिर फास्ट में चलो। ओके, तो फिर आप जब देखोगे हम चार्ट्स बनाएंगे तो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा, GST आपका one of the favourite subject हो जाएगा। चलिए, तो यहाँ पे आ, ये नेचर कहाँ से डेवलप हुआ कि direct tax burden transferable, indirect tax burden transfer नहीं हो सकता, ये कहाँ से नेचर ओके डेवलप हुआ, चलो मैं बताता हूँ। तो सबको समझ में आ रहा है? आ रहा है, आ रहा है, हाँ आ रहा है, ठीक है। सस्पेंस अभी खोलूंगा, पर आगे बढ़ने के पहले आगे बढ़ने के पहले नेक्स्ट पेज पे एक एग्जाम्पल है, जैसे इनडायरेक्ट टैक्स, ये ट्रांसफरेबल टैक्स है, यहाँ पे आ जाना। ओके, इनडायरेक्ट टैक्स एक ट्रांसफरेबल टैक्स है, ट्रांसफरेबल टैक्स है। जैसे ओके, एक नॉर्मल गुड्स जब बनता है, मेरे साथ ये प्रॉब्लम देखिएगा, एक नॉर्मल जब गुड्स बनता है, मैन्युफैक्चरर से वो डिस्ट्रीब्यूटर को जाता है, डिस्ट्रीब्यूटर से रिटेलर को जाता है, सॉरी डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर के पास जाता है, होलसेलर से रिटेलर, और फिर आपके हाथ में आता है। जैसे आपको एक मोबाइल खरीदना है, ओके, तो यहाँ से ये पूरे चेन में आपके पास आता है, पूरे चेन में आपके पास आता है। तो इनडायरेक्ट टैक्स का बर्डन जो पास ऑन हो रहा है, जैसे एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे, एग्जाम्पल कैलकुलेटर लो सभी साथ में, ओके, और मेरे साथ कैलकुलेशन करो। समझ लो ये मैन्युफैक्चरर गुड्स बेच रहा है, ओके, गुड्स की, और वो इनवॉइस बना रहा है बेचते वक्त, ओके, तो इनवॉइस बना रहा है, गुड्स की वैल्यू जो है, वैल्यू यहाँ पे एक हजार रुपये है, ओके, यानी प्राइस, मैं वैल्यू प्राइस एक ही कहूँगा, ओके, तो यहाँ पे एक हजार रुपये है, तो उसके ऊपर टैक्स लग रहा है, पुराना सेल्स टैक्स एक्साइज लगता था, अभी GST लग रहा है, what ever it may be. तो ये टैक्स एट द रेट, मैं अभी रेट लूंगा दस परसेंट, अभी रेट लूंगा बेटा दस परसेंट समझने के हिसाब से, तो कितना हुआ यहाँ पे बेटा, चलो बोलो कितना हुआ, हंड्रेड रुपीज, यस और नो, ओके हंड्रेड रुपीज, ठीक है। आ, यहाँ प्रेम, ये सब मैं बाद में बताऊंगा, पूरा स्ट्रक्चर अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, कितने सेक्शंस है, कितने लर्न करना है, क्या करना है GST में, आपके सिलेबस में क्या है। रुको यार रुको, पहले तो टैक्स यानी क्या समझ तो लो यार, मुझे बहुत कुछ बोलना है, बोलने दो प्लीज, पूरा स्ट्रक्चर आपको बताऊंगा, ओके, धीरे धीरे, ओके, मुझे बहुत बोलना है, बोलने दो, ठीक है। तो यहाँ पे <laughs> इन बिटवीन अभी आप मैं जो कह रहा हूं उसके ऊपर फोकस करो, कोई कमेंट कोई मैसेज मत पास ऑन करो, मत पास ऑन करो। ओके, और आपको अच्छा लगे तो लाइक करो। लाइक मेरे लिए नहीं बेटा, मैं सत्रह साल से आईडीटी पढ़ा रहा हूँ। ओके, ये उन स्टूडेंट्स के लिए जो ज्वाइन करना चाहते हैं, हो सकता है आपके फ्रेंड्स हो या जो हो, वो स्टूडेंट्स जो ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए लाइक करो तो वो स्टूडेंट्स देखेंगे अगर आपको अच्छा लगे। चलिए तो बेटा यहाँ पे अगर हंड्रेड रुपीज का टैक्स मैंने लगा दिया तो कितना आ गया बेटा, ग्यारह सौ रुपये। ओके, यहाँ ग्यारह सौ रुपये। अब देखो नेक्स्ट, ये बंदा ओके होलसेलर को, अब मेरा आपसे एक बेसिक सवाल है, बहुत बेसिक से जा रहा हूँ, बहुत बेसिक से, यानी आप कहोगे सर एकदम ऐसे कि जैसे आपको कुछ पता नहीं है। मुझे बताओ होलसेलर जब आगे बेचेगा, होलसेल सॉरी डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर जब गुड्स आगे बेचेगा होलसेलर को, तो मुझे बताओ क्या वो ग्यारह सौ रुपये में बेचेगा? जैसे उसकी परचेस प्राइस है इलेवन हंड्रेड ओके होलसेलर की, तो क्या वो ग्यारह सौ में बेचेगा या कुछ मार्जिन ऐड करके बेचेगा? बताइए फटाफट। ओके बताइए फटाफट, कुछ मार्जिन ऐड करके बेचेगा? बोलिए, मैं आपका वेट कर रहा हूं। यहां पे प्रॉफिट ऐड करेगा, प्रॉफिट ऐड करेगा। तो ये जो प्रॉफिट ऐड करेगा, समझ लो यहां पे नो डाउट वो अपनी मार्जिन तो ऐड करेगा ही। अब ये जो मार्जिन ऐड करता है, इसे हम एक वर्ड नाम देते हैं, इसको नाम देते हैं value addition. Value addition, okay, ये वर्ड मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। और उसने वैल्यू एडिशन बेटा दो सौ रुपए किया। अब जब वो दो सौ रुपए वैल्यू एडिशन क्यों? क्योंकि बेटा ये जो दो सौ रुपए वो वैल्यू एडिशन करेगा, लिखो वहां पे, अगर आपके पास नोट्स होगी तो लिखो। ओके, वैल्यू एडिशन जो दो सौ रुपए करेगा, मुझे ये बताओ दो सौ रुपए तो वो जो प्रॉफिट अर्न करना चाहता है, नेट प्रॉफिट वो जो अर्न करना चाहता है, मैं सस्पेंस पे आऊंगा हमारे वाले, पहले ये पूरी पूरी प्रोसेस को समझ लो। नेट प्रॉफिट वो जो अर्न करना चाहता है, ओके, उसके कुछ खर्चे तो हो गए बेटा, एक्सपेंसेस और उसका प्रॉफिट, ओके, कुछ प्रॉफिट। अब एक्सपेंसेस उसके क्या हो गए भाई, वो बिजनेस चलाने के लिए salary, profit and loss account को जो हम डेबिट करते हैं, सैलरी देगा, okay, telephone, printing and blah blah blah, दुनिया भर के इलेक्ट्रिसिटी, रेंट वगैरह खर्चे हो गए और प्रॉफिट होगा। तो वो जो है पर यूनिट खर्चा अलोकेट करेगा, कॉस्ट शीट आपने बनाई होगी, कॉस्टिंग थोड़ा बहुत आपने स्टार्ट किया होगा तो, और उसका प्रॉफिट, ये दोनों का एडिशन उसने डिसाइड किया कि दो सौ रुपए का एडिशन करना है, यानी उसकी परचेस प्राइस ग्यारह सौ रुपए हुई, ओके, दो सौ रुपए वैल्यू एडिशन हुआ। तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं और फटाफट जवाब दीजिएगा। ओके, तो बोलो यहां पे उसकी सेल प्राइस कितनी होगी। आगे वो सेल कर रहा है, आगे वो फर्दर सेल कर रहा है, ओके, सेल इनवॉइस बना रहा है, और उसको बताओ फटाफट उसकी सेल प्राइस कितनी होगी। ओके, तो यहाँ पे वापस से उसकी वैल्यू, ओके, ग्यारह सौ रुपए का खरीदा, दो सौ रुपए वैल्यू एडिशन किया, बोलो फटाफट कितना। तो आप कहोगे सर तेरह सौ रुपए। ओके, तेरह सौ रुपए यहाँ पे, तेरह सौ रुपए यहाँ पे उसकी वैल्यू होगी। अच्छा, अब मैं इस पॉइंट पे एक डिस्कशन और करना चाहूंगा आपसे।
इस पॉइंट पे एक डिस्कशन और करना चाहूँगा। सर अब क्या, और देखो कंसेप्ट को ड्रिल करते जाओ, ओके, और धीरे धीरे हम ड्रिल करेंगे और उसके आने ओके इतना डिटेल में जाएंगे कि एक सॉन्ग मुझे याद आता है, चेहरा क्या देखते हो दिल में उतर के देखो ना। ओके, तो यहाँ पे देखिए कोई भी इकोनॉमिकल लॉ, अब एक पॉइंट मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा, कोई भी इकोनॉमिकल लॉ या टैक्स रिलेटेड लॉ, टैक्स या रेवेन्यू रिलेटेड लॉ जो है यहाँ पे, वो तीन स्टेजेस में कैरी आउट होता है। जो आगे जब डिस्कशन चालू करूंगा तो इसके बारे में भी बताऊंगा। लेवी, असेसमेंट एंड कलेक्शन। मैंने थोड़ा डिस्कशन को यहाँ पे थोड़ा चेंज किया, मैं वापस अपने एग्जाम्पल पे आऊंगा, फिर सस्पेंस पे आऊंगा। ओके, तो कोई भी इकोनॉमिकल लॉ यहाँ पे तीन स्टेजेस में कैरी आउट होता है, लेवी, असेसमेंट एंड कलेक्शन। मेरा पहला सवाल आपसे, what do you mean by levy? What do you mean by levy? चलो बोलो फटाफट, लेवी यानी क्या? लेवी यानी क्या? यस बताइए, लेवी यानी क्या? कोई कह रहा है सर लेवी यानी यहाँ पे क्रिएशन ऑफ चार्ज, लायबिलिटी, कोई ये कह रहा है। दूसरा टू इंपोज टैक्स, बर्डन लगाना भाई, ओके, या वंश क्या लगाना, ओके ये बताइए क्या लगाना। Levy means creation of charge, liability, liability impose करना, okay, creation of charge, creation of charge, okay. उसके बाद में मैं आपको थोड़ा इन्वॉल्व करूंगा, इंटरैक्टिव सेशन चाहिए मुझे। दूसरा मुझे बताओ what do you mean by assessment? Assessment यानी क्या? असेसमेंट यानी क्या? कम ऑन, असेसमेंट यानी quantification of charge, quantification of charge, charge उसको हम कहते हैं असेसमेंट। और कलेक्शन गवर्नमेंट करेगी जो क्वांटिफाई किया गया। मतलब ये हुआ, अब मैं जो कहने जा रहा हूं वो ध्यान से सुनना। पहला एक लेवी, क्रिएशन ऑफ चार्ज, फिर वो लेवी को क्वांटिफाई किया जाएगा और फिर वो कलेक्ट किया जाएगा। जैसे जैसे अगर आपने इनकम टैक्स का बेसिक इंट्रोडक्शन पढ़ा होगा तो लेवी इनकम पे है और इनकम फाइव हेड्स में कैटेगराइज होती है। Come on, income five heads में कैटेगराइज होती है। बताओ कौन कौन से फाइव हेड्स में कैटेगराइज होती है? Salary, house property, PGBP, capital gain, other income. Okay, तो वो इनकम अलग अलग हेड में जाती है। फिर आप क्वांटिफाई करते हो कि वो सैलरी कैसे निकालना, ओके, हाउस प्रॉपर्टी का इनकम कैसे निकालना, प्रॉफिट गेन कैसे निकालना, उसको क्वांटिफाई किया जाता है कि मेरा टैक्स कितना आएगा और फिर वो कलेक्ट किया जाता है, वो कलेक्ट किया जाता है। तो हर लेवी यानी क्रिएशन ऑफ चार्ज। अब मैं आपको जो कहना चाहता हूं कि हर एक्ट में कुछ ऐसे इवेंट होते हैं जिसके ऊपर लेवी होती है, कुछ ऐसे इवेंट होते हैं बेटा जिसके ऊपर लेवी होती है। वो इवेंट्स क्या होते हैं? जैसे इंडिया में, अब ये स्टेटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, इंडिया में टैक्स पर्सन पे नहीं है, इंडिया में टैक्स जो है कुछ इवेंट्स पे है, और जो बंदे ने उस इवेंट को टच किया उसे करंट लगा, मतलब वो पर्सन टैक्स देगा। एक बार फिर से मेरा स्टेटमेंट समझ लो, इंडिया में जो टैक्स है, आई रिपीट, इंडिया में जो टैक्स लायबिलिटी है वो पर्सन पे नहीं है, वो इवेंट्स पे है, और उस इवेंट को जिसने टच किया वो लायबल हुआ, वो लायबल हुआ। अरे यस और नो? ओके सर नहीं समझा। जैसे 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 एग्जाम्पल के तौर पे यहां पे इनकम टैक्स का अगर हम एग्जाम्पल ले, इनकम टैक्स का एग्जाम्पल ले, तो इनकम टैक्स की लेवी इनकम अर्न ये इवेंट पे है, यानी आपने जैसे ही इनकम अर्न किया लायबिलिटी अराइज हुई, लायबिलिटी अराइज हो गई। अच्छा सर ओके, इनकम अर्न पे, यस, और जो पर्सन ने वो, वो इवेंट को टच किया वो टैक्स देगा। अब मुझे आपसे एक सवाल पूछना है कि एक छोटा बच्चा है, दो साल का है, कोई उसका इनकम नहीं है, तो कोई उससे टैक्स मांगेगा? नहीं। ओके, क्योंकि लायबिलिटी पर्सन पे नहीं है, लायबिलिटी इवेंट पे है। ओके, हाँ, उस छोटे बच्चे ने या कोई अस्सी साल के ऊपर का एज वाला होगा और उसने इनकम अर्न किया तो फिर उसके ऊपर लायबिलिटी आ जाएगी, फिर उसके ऊपर लायबिलिटी आ जाएगी बेटा। तो इन शॉर्ट इवेंट्स पे है और जो उसे टच करेगा वो लायबल होगा। इंडिया में ऐसा नहीं है ओके कि liability is on person, birth हो गया पे टैक्स, ओके बर्थ हो गया पे टैक्स, नहीं, इवेंट्स पे है। हर एक्ट के अपने कुछ इवेंट्स होते हैं जिसके ऊपर टैक्स लगाया जाता है। जैसे ओके ध्यान से सुनो, ओके ध्यान से सुनो, हर एक्ट पे कुछ ऐसे इवेंट्स होते हैं जिसके ऊपर टैक्स लगाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे पहले दो हज़ार सत्रह के पहले अगर आप सेल करते हो, आई रिपीट, <clears throat> अगर आप सेल करते हो तो सेल्स टैक्स था। अगर आप मैन्युफैक्चर करते हो, मैन्युफैक्चरिंग इवेंट है। अगर आप मैन्युफैक्चर करते हो तो एक्साइज था। उसके बाद में यहां पे <clears throat> अगर आप इंपोर्ट करते हो तो कस्टम्स ड्यूटी थी। जैसे एक एग्जाम्पल अगर मैं लूं तो वो आपको अच्छे समझ में आएगा। मैंने बाहर से रॉ मटेरियल इंपोर्ट किया, अब ध्यान से सुनो, मैंने बाहर से रॉ मटेरियल इंपोर्ट किया तो इंपोर्ट करते ही मैंने कौन से इवेंट को टच किया? इंपोर्ट। तो मुझे जो है यहाँ पे कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी, कस्टम ड्यूटी का इवेंट हो गया, करंट लगा, कस्टम ड्यूटी आ गई। फिर वो रॉ मटेरियल से फिनिश गुड्स मैन्युफैक्चर किया, तो मैन्युफैक्चर पे पहले एक्साइज लगती थी, तो मैन्युफैक्चर को जैसे ही मैंने टच किया एक्साइज लगा। फिर वो मैन्युफैक्चर गुड्स मैंने सेल किया, फिर से करंट लगा, क्या? तो सेल्स टैक्स लगा। सेल करने के बाद उससे इनकम जनरेट की, इनकम टैक्स लगा। फिर मैंने अपना ही गुड्स जिसको सेल किया उसकी आफ्टर सेल सर्विस दी, सर्विस टैक्स लगा।
ओके, फिर सर्विस टैक्स लगा। तो ऐसे केस में यहां पे <clears throat> प्लीज प्लीज कोई मैसेज ना करे, पहले कंसेप्ट को समझे, पूरा ध्यान आप मेरे कंसेप्ट की तरफ दो। तो अगर आपने ओके सर्विस दी तो सर्विस टैक्स लगा। ऐसे अलग अलग इवेंट्स थे, यानी पर्सन एक ही, उसने रॉ मटेरियल इंपोर्ट किया है, उसने मैन्युफैक्चर किया, उसने सेल किया है, उसने ओके इनकम अर्न की, उसने सर्विस दी, पर्सन एक ही था पर टैक्सेस अनेक थे। ओके, ये सब टैक्सेस अलग अलग थे, आप समझ रहे हो? ओके, तो टैक्सेस पर्सन पे नहीं थे, टैक्सेस इवेंट पे थे। और जब भी कोई भी पर्सन उस इवेंट को टच करेगा टैक्स लगेगा। फिर आपका एक सवाल आएगा, सर सर GST का इवेंट क्या है, GST का इवेंट क्या है? बेटा जब GST स्टार्ट करेंगे तो ये इवेंट पे ही हमारे दो सेशन है, <coughs> ये इवेंट पे हमारे दो सेशन है, वो आगे बताऊंगा। लेकिन मैंने ये डिस्कशन क्यों लिया? ये डिस्कशन इसलिए लिया बेटा क्योंकि यहां पे हमारे एग्जाम्पल ने मैन्युफैक्चरर सेल कर रहा है, टैक्स लगा, सेल टैक्स लगा समझ लो। फिर ओके क्योंकि वो इवेंट को टच किया। फिर डिस्ट्रीब्यूटर ने आगे सेल किया, फिर से करंट लगा, सेल्स टैक्स। होलसेलर ने आगे सेल किया, फिर से सेल्स टैक्स लगा। रिटेलर ने आगे सेल किया, ओके फिर से सेल्स टैक्स लगा। मतलब मतलब सेल्स टैक्स ऐसे मल्टीपल स्टेज पे लगते थे या एक्साइज ऐसे मल्टीपल स्टेज पे लगती थी। ये प्रॉब्लम्स पहले क्या थे और GST में कैसे सॉल्व हुए, ओके ये सभी एग्जाम्पल से आपको धीरे धीरे समझेगा। तो मेरा ये कहना है कि इसने सेल किया, सेल इवेंट को टच किया, टैक्स लगा। इसने आगे होलसेलर ने, सॉरी डिस्ट्रीब्यूटर ने आगे होलसेलर को सेल किया, क्या प्राइस पे सेल किया बेटा? ओके, क्या प्राइस पे सेल किया बताओ? थर्टीन हंड्रेड। तो इस पर भी सेल टैक्स लग जाएगा, तो यहाँ पे फिर से टैक्स लगेगा। समझ लो tax at the rate ten percent वही रेट लेता हूँ, तो यहाँ वन थर्टी रुपीज का टैक्स इसके ऊपर लग गया। ओके, और वन थर्टी रुपीज का टैक्स लग गया, मतलब यहाँ पे <clears throat> उसकी टोटल सेल प्राइस कितनी होगी? तो टोटल सेल प्राइस यहाँ पे फोर्टीन थर्टी हो जाएगी। ठीक है, तो अब होलसेलर की परचेस प्राइस <coughs> सॉरी होलसेलर की परचेस प्राइस फोर्टीन थर्टी हो गई। ठीक है, अब उसकी परचेस, इसका वैल्यू एडिशन, <clears throat> इसका समझ लो वैल्यू एडिशन, होलसेलर ने भी अपना वैल्यू एडिशन किया और उसका वैल्यू एडिशन ले लो होलसेलर का, यहाँ पे <clears throat> टू सेवेंटी रुपीज। ओके, उसने वैल्यू एडिशन टू सेवेंटी किया। तो अब जब होलसेलर रिटेलर को सेल करेगा, होलसेलर रिटेलर को सेल करेगा तो क्या प्राइस पे सेल करेगा बेटा? तो फिर से इनवॉइस बनेगा, फिर से इनवॉइस बनेगा। ओके, क्या प्राइस पे सेल करेगा? उसकी परचेस प्राइस फोर थर्टी है, ओके, और टू सेवेंटी उसका वैल्यू एडिशन है, जिसमें उसकी मार्जिन भी है और उसका प्रॉफिट भी है। डन। तो अब ऐसे सिचुएशन में यहां पे <clears throat> उसकी प्राइस हो गई 1700, ओके, उसकी वैल्यू होगी, सेल प्राइस होगी 1700 और उसके ऊपर टैक्स जो है at the rate 10%, at the rate 10% यानी 170 रुपीज वो आगे सेल कर रहा है 170 रुपीज में। अब रिटेलर के पास आया, ओके, टोटल प्राइस होगी 1870, 1870, ओके। उसके बाद में रिटेलर, रिटेलर का भी अपना वैल्यू एडिशन है, इसने भी वैल्यू एडिशन किया, वैल्यू एडिशन किया और कितना वैल्यू एडिशन किया यहाँ पे ध्यान से सुनना, ओके, इसका वैल्यू एडिशन जरूर लिखना। इसने वैल्यू एडिशन किया यहाँ पे 330 रुपीज। अब ये 330 रुपीज इसका वैल्यू एडिशन हुआ, ओके, तो आगे प्राइस कितनी होगी बेटा, तो आगे प्राइस यहाँ पे जब लास्ट कस्टमर के पास जा रही है तो लास्ट कस्टमर के पास वैल्यू, वैल्यू 1870 उसकी परचेस वैल्यू है प्लस 330 अगर हम ले ले <clears throat> 330 ऐड कर दे तो यहाँ पे 1900 प्लस 300 यानी कितना हो गया 2200 रुपए, ओके, 2200 रुपए और उसके ऊपर टैक्स एट द रेट 10% आ गया, okay, tax at the rate 10% यानी 220 रुपीज आ गया, यानी लास्ट कस्टमर को four two four two zero, okay, इसमें मिला। अगर आपने ये नेचर देखा होगा, अगर आपने ये नेचर देखा होगा तो levy the tax and pass on the burden, levy the tax and pass on the burden. अब मेरा पहला सवाल, ओके, मैन्युफैक्चरर ने 100 रुपए टैक्स लगाया और ओके बर्डन पास ऑन कर दिया, तो बताओ मैन्युफैक्चरर से गवर्नमेंट ने, यानी यहाँ गवर्नमेंट को कितने पे हुए होंगे, ओके, 100 रुपीज पे, नेचर समझ लो, यहाँ 100 रुपीज गवर्नमेंट को पे हुए होंगे। डिस-, <coughs> डिस्ट्रीब्यूटर ने गवर्नमेंट को कितने दिए, डिस्ट्रीब्यूटर ने गवर्नमेंट को कितने पे किए होंगे बेटा, तो डिस्ट्रीब्यूटर ने 130 रुपीज पे किए होंगे, 130 रुपीज गवर्नमेंट को दिए होंगे, but burden pass on, burden pass on. अच्छा, होलसेलर ने गवर्नमेंट को कितना दिया होगा, तो होलसेलर ने गवर्नमेंट को जो पे किया होगा, ओके, जो उसने टैक्स लगाया 170 रुपीज, ओके, तो यहाँ रुपीज 170 गवर्नमेंट को पे किया और बर्डन पास ऑन किसको, रिटेलर को। और रिटेलर ने <clears throat> रिटेलर ने यहाँ पे गवर्नमेंट को कितना दिया होगा, तो रिटेलर ने गवर्नमेंट को यहाँ पे बताओ कितना दिया होगा, रुपीज 220 और burden pass on, burden pass on हो गया। और एंटायर बर्डन, अब ध्यान सुनना, entire burden of tax is on ultimate consumer. Okay, entire burden of tax, burden of tax is on ultimate consumer, ultimate consumer, ठीक है। तो अल्टीमेट कंज्यूमर पे पूरा बर्डन आ रहा है। सर एंटायर बर्डन कैसे? अगर आप 2420, मैं आपसे एक बेसिक सवाल पूछना चाहूँगा, सर वैल्यू एडिशन कर रहा है तो कितने अमाउंट से वैल्यू एडिशन करना है किसे पता चलेगा? वो तो बेटा वैल्यू एडिशन जो करना है, जैसा आपको बता रहा हूँ कि वो तो आपकी कॉस्टिंग प्रिंसिपल पे होगा। जब आप कॉस्टिंग पढ़ोगे तो पर यूनिट कितना ऐड करना है, कितना प्रॉफिट लेना है, ये उसका डिसीजन होता है वैल्यू एडिशन के लिए। तो यहाँ पे उसके डिटेल में नहीं जाना है, हमें कंसेप्ट इनडायरेक्ट टैक्स का पढ़ना है, मुझे कॉस्टिंग में नहीं जाना है। ओके, मुझे क्या बताना है, मेरा एक सवाल का आंसर दो यहाँ पे। यस तरुण, एक सवाल का आंसर दे। जो लास्ट प्राइस, अब वो वैल्यू एडिशन उनकी कॉस्टिंग होगी जो भी होगी, उसके डिटेल में नहीं जाना है। मुझे ये बता कि ये जो लास्ट रिटेलर ने अल्टीमेट कंज्यूमर पे अमाउंट चार्ज किया, कितना चार्ज किया? 2420। क्या ये 2420 में यानी 2420 रुपए में यहाँ पे क्या ये 100 रुपीज प्लस 130 प्लस 170 प्लस 220, क्या ये सब अमाउंट इंक्लूडेड था? क्या ये सब अमाउंट यहाँ पे 2420 में इंक्लूडेड था? मुझे जवाब चाहिए आपसे, मुझे आपसे जवाब चाहिए। क्या ये पूरा टैक्स वो 2420 में इंक्लूडेड था? यस और नो? यस सर, बिल्कुल। ओके, ये पूरा टैक्स वो 2420 में इंक्लूडेड था, मतलब entire burden is pass on. Come on, okay, entire burden is pass on, okay, to ultimate consumer, जितना भी पूरे चेन में टैक्स लगा। लेकिन जो भी स्टूडेंट ने इसको ध्यान से देखा होगा, ओके, जैसे यहाँ पे टीवी गुप्ता है, उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा, उसके बाद में सुनील ने क्वेश्चन पूछा, मासूम ने क्वेश्चन पूछा। आपने इस एग्जाम्पल को अगर ध्यान से देखा होगा तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आया होगा, जरूर आया होगा। और जिसके भी दिमाग में ये क्वेश्चन आया होगा वो सही ट्रैक पे वो मेरे साथ चल रहा है। ओके, सही ट्रैक पे सोच रहा है, मेरे साथ चल रहा है। क्या क्वेश्चन आया होगा मुझे ये बताओ कि क्या ये सब ओके प्राइसिंग में क्या डबल टैक्सेशन हुआ है? देखो, मैं डायरेक्ट एक वर्ड पे नहीं आऊंगा, इनपुट टैक्स क्रेडिट या क्रेडिट कंसेप्ट नहीं आऊंगा। मैं क्रेडिट कंसेप्ट पिक्चर में कैसे आया उसके पीछे का बैकग्राउंड तो आपको ये लगना चाहिए कि अच्छा ऐसा हो रहा था इसलिए क्रेडिट कंसेप्ट आया, और वो बाद में देखेंगे। पहले तो मुझे ये बताओ कि क्या यहाँ जैसे हम इंटरेस्ट के लिए एक वर्ड यूज करते हैं, आपको कहता है कंपाउंडिंग इंटरेस्ट, कंपाउंडिंग इंटरेस्ट यानी इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट। क्या ये ट्रांजेक्शन में क्या डबल टैक्सेशन हो रहा है? ओके श्रीनिवास, मैं क्रेडिट क्रेडिट कैसे आया वो बाद में बताऊंगा, पहले मुझे ये बता क्या डबल टैक्सेशन हो रहा है? यस और नो? डबल टैक्सेशन हो रहा है? यस, तहा ने सही आंसर दिया है, डबल टैक्सेशन तो हो रहा है बेटा यहां पे। और आपके क्या क्या आंसर है फटाफट बोलो।
Yes, okay Anshul, yes Vidhi, yes. Double taxation हो रहा है। कैसे डबल टैक्सेशन हो रहा है? क्योंकि ये जो तेरह सौ रुपए प्राइस मैंने ली, ध्यान से सुनना, तेरह सौ रुपए में ग्यारह सौ परचेस प्राइस ली, प्लस दो सौ मेरा वैल्यू एडिशन है, मेरे खर्चे प्लस प्रॉफिट पर यूनिट मैंने निकाला, मेरा कॉस्टिंग प्रिंसिपल कॉस्ट शीट बनाई, तो मैंने तेरह सौ और तेरह पे फिर से टैक्स लगाया। मतलब बेटा ये तो डबल टैक्सेशन तो हुआ ही, क्योंकि तेरह सौ में वो हंड्रेड इंक्लूडेड था, डबल टैक्सेशन हुआ। अच्छा आगे तो देखो, ये सत्रह सौ, ये जो सत्रह सौ प्राइस है, ये सत्रह सौ में ये हंड्रेड भी इंक्लूडेड था और ये वन थर्टी भी इंक्लूडेड था। यानी यहां जब टैक्स लग रहा है, अब मेरी बात सुनना, यहां जब टैक्स लग रहा है तो ये हंड्रेड पे भी लग रहा है और ये वन थर्टी पे भी लग रहा है फिर से, यानी तो हंड्रेड पे तो दो बार टैक्स लग गया, दो बार टैक्स लग गया और ये वन थर्टी पे भी लग गया, यानी और यहां पे टैक्स पे टैक्स, टैक्स पे टैक्स, टैक्स पे टैक्स लगा। और जब लास्ट प्राइस आई तो लास्ट में ये हंड्रेड भी इंक्लूडेड था, यानी वन थर्टी भी इंक्लूडेड था, वन सेवेंटी, और फिर से टैक्स लग गया। यानी इमेजिन करो, एक, एक मोबाइल फैक्ट्री से आपके घर तक आता है। सुनो यार please come on, okay sir, okay यहां पे सुनो कि अगर यहां एक मोबाइल ओके फैक्ट्री से आपके घर तक आता है तो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट खड़ी है, ओके गवर्नमेंट कहती है टैक्स पे टैक्स, टैक्स पे टैक्स, टैक्स पे टैक्स, टैक्स पे टैक्स। ये कोई डांस नहीं चल रहा है बेटा, ओके ये कंसेप्ट पढ़ा रहा हूं, ध्यान से सुनना। ओके तो टैक्स पे टैक्स, टैक्स पे टैक्स चल रहा है और गवर्नमेंट कमा रही है, ओके कमा रही है। और ऐसा हुआ, ऐसा हुआ इंडिया में दो हज़ार चार तक ऐसा हुआ। फिर बाद में वैट कंसेप्ट आया। ओके मैं आपको पूरी हिस्ट्री पढ़ाऊंगा ये सेक्शन वेक्शन में बाद में। ओके वैट कैसे आया, फिर वैट से GST कैसे हुआ, ओके GST में फिर सीजीएसटी एसजीएसटी कैसे आया, फिर आईजीएसटी कैसे आया। बस इसके आगे जगह नहीं है, मैं आगे नहीं जा सकता <laughs> आगे नहीं जा सकता। लेकिन बेटा यस यहाँ पे और ध्यान रहे कंसेप्ट पे, मेरा ब्रेक डांस नहीं देखना है कि ऐसा ऐसा हुआ, ऐसा ऐसा हुआ, ये ब्रेक डांस नहीं देखना है। तो ये हम धीरे धीरे जाएंगे और पूरे कंसेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये यहां पे ओरिजिनल वैल्यू पर अगेन अगेन टैक्स आ रहा है, बिल्कुल सही परुल, बिल्कुल सही कह रहे हो आप, अगेन अगेन टैक्स पे आ रहा है। तो ये इसको हम एक वर्ड देते हैं, इसको हम एक वर्ड देते हैं और वो वर्ड को कहते हैं cascading effect. Come on come on, वो वर्ड क्यों कहते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट? क्या कहते हैं? अरे यश बाद में देखेंगे कौन सा अकाउंट से है। अब एक एक मिनट, जो मुझे सीरियसली देख रहे हैं, don't stuck with your doubt, आगे बढ़ने तो अभी तो बहुत इनिशियल स्टेज पे है, ये तो सिर्फ ट्रेलर है। ट्रेलर मतलब मैं तो आपको सिर्फ टैक्स कंसेप्ट पढ़ा रहा हूँ, इनडायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स से वैट पे आओगा, वैट से GST पे आओगा, GST से सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी पे आओगा। ओके वहां से मैं आपको उठा रहा हूँ बेटा।
ओके, और फिर हम एक्ट चालू करेंगे, और जब एक्ट चालू करेंगे तब मैं सेक्शन चालू करूंगा। ओके, तो इसको करेक्ट मुक्ता यहाँ पे वंश, ओके, टेक्निकल इंसान, और टेक्निकल इंसान सही आंसर दे रहा है। ये इसको कहते हैं हम कैस्केडिंग इफेक्ट। ओके, इंटरेस्ट में हम वर्ड यूज करते हैं कंपाउंडिंग इफेक्ट, और इसको हम कहते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट। और एक बात ध्यान रहे, जब भी मैं पढ़ा रहा हूँ don't stuck with any doubt, आगे बढ़ो, मैं धीरे आपके सब क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे, सभी क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे, डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। तो ये बेटा कैस्केडिंग इफेक्ट हो रहा है। इस कैस्केडिंग इफेक्ट को वैट में कैसे नलीफाई किया गया और वैट से फिर GST कैसे इफेक्टिव लाया गया। ओके, 1 जुलाई 2017 को मोदी जी ने कहा कि हम GST ला रहे हैं, goods and simple tax, goods and simple tax नहीं, goods and services tax. Okay, उसने किस तरह से रिवॉल्यूशन लाया इनडायरेक्ट टैक्स में, आगे आगे देखो होता है क्या। ओके, बताओगा आपको। तो इन शॉर्ट मुझे ये एग्जांपल से आपको ये समझाना था कि entire burden pass on, entire burden pass on to ultimate consumer indirect tax में। अब मैं जो मेरा सस्पेंस था उसके ऊपर आऊंगा। ओके, चलिए यहां पे बेटा केस टू, केस टू हमने ये देखा था कि भाई जो है हमने, अगर आपको लास्ट डिस्कशन का एग्जाम्पल याद होगा तो हमने ये देखा था कि आपकी सेल प्राइस 1 लाख है, टैक्स पेबल 10,000 है। आपने जर्नल एंट्री पास की, जर्नल एंट्री पास की कि cash account debit to sales to tax payable, या फिर आपने क्रेडिट सेल किया होगा तो customer account debit to sales to tax payable. और ये टैक्स पेएबल क्योंकि आप सेल्स नेट पे रिकॉर्ड कर रहे हो, तो एक सेलर ने ओके गुड्स बेचा, बर्डन पास ऑन, उसने गवर्नमेंट को 10,000 रुपए दिए, लेकिन वो बर्डन पास ऑन कर दिया। वो बर्डन पास ऑन करने के बाद वैल्यू 1 लाख रुपए थी, ओके, टैक्स एक दस हजार रुपए था। ओके, ये हमारे लास्ट सेशन में हुआ, इसलिए जिसने भी आज से ज्वाइन किया होगा अभी थोड़ा समझ ले, समझ में आ जाएगा उसको, लेकिन लास्ट सेशन जरूर देख ले सो that okay वो लिंक में आ जाएगा, ठीक है। तो अब बेटा यहाँ पे <clears throat> ये जो 10,000 रुपए है, ओके, ये 10,000 रुपए 1,10,000 आपने सेल्स रिकॉर्ड किया trading and profit and loss account में 1 लाख रुपए, फिर आपने ट्रेडिंग एक्सपेंसेस क्लेम किए, रेवेन्यू एक्सपेंसेस क्लेम किए, और हमने ये बात की थी कि ये नेट प्रॉफिट पे क्या आएगा दोस्तों, ये नेट प्रॉफिट पे आएगा इनकम टैक्स। ये नेट प्रॉफिट जिसको हम कौन से हेड में टैक्सेबल करवाते हैं, PGBP, profit and gains from business and profession. बस इस चैप्टर के लिए ओके मैं कहता हूं कि आईडीटी थोड़ा ओके आगे करना चाहिए आपने, थोड़ा बहुत डीटी होने के बाद, ओके, पर कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं हूं। अगर आपको लास्ट सेशन का समझ में आ रहा होगा और ये सेशन का आपको समझ में आ रहा होगा तो आपको ये इंटरेस्टिंग लगेगा। थोड़ा हो सकता है कि स्लो लगे, पर डोंट वरी, ओके, धीरे धीरे ओके ये मेरा काम बनता है कि आपका इस, इसमें बहुत इंटरेस्ट डेवलप करूं, ठीक है।
आ, अब यहाँ पे मैंने एक सवाल आपके सामने रखा था कि इस एक लाख पे, वो याद करो सवाल क्या रखा था, इस एक लाख पे मैं ऑलरेडी टैक्स पे कर चुका हूँ। क्या टैक्स पे कर चुका हूँ? दस हजार रुपए। ओके, टैक्स पे कर चुका हूँ गवर्नमेंट को और बायर को पास ऑन हुआ है। मैं मानता हूँ कि ये टैक्स जो है बायर को पास ऑन हो गया, कस्टमर को पास ऑन हुआ, लेकिन मेरा सवाल दूसरे अप्रोच से आपको क्या कि गवर्नमेंट ने क्या ये एक हजार वैल्यू पे टैक्स ले लिया था? किसी से भी ले, सेलर से ले और बर्डन पास ऑन बायर से ले, पर क्या वो एक हजार सॉरी एक लाख रुपए का जो टैक्स था दस हजार रुपए क्या गवर्नमेंट ने ले लिया था? यस और नो? अब उसी वैल्यू का, उसी वैल्यू का जब प्रॉफिट बचता है तो प्रॉफिट पे गवर्नमेंट इनकम टैक्स लगा रही है, तो क्या गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के एंगल से लो, क्या गवर्नमेंट ये लूट रही है क्या कि वो एक लाख पे पूरा टैक्स ले लिया, ओके वाह वाह गवर्नमेंट को पैसा आ गया, मजा आ गया भाई, मजा आ गया, और बाद में उसी एक लाख का बीस हजार रुपए जो प्रॉफिट बचा वो बीस हजार रुपए प्रॉफिट पर भी गवर्नमेंट इनकम टैक्स लगा रही है। मतलब ओके, इसके पहले वाला एग्जाम्पल जो मैंने दिया था वहां तो कैस्केडिंग इफेक्ट हो ही रहा है, यानी ये तो इनडायरेक्ट टैक्स के कैस्केडिंग इफेक्ट है, मैंने तो यहाँ इनकम टैक्स लिया ही नहीं। कम ऑन कम ऑन, यहां मैंने इनकम टैक्स लिया ही नहीं, ये तो इनडायरेक्ट बस सेल के ही कैस्केडिंग इफेक्ट है, इनडायरेक्ट टैक्स के ही कैस्केडिंग इफेक्ट है। मेरे डांस को मत देखना, ओके, कंसेप्ट को देखना, क्लियर, यस और नो? तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो यहां पे ये तो वो तो इनडायरेक्ट टैक्स का कैस्केडिंग इफेक्ट था ही, प्लस प्लस ओके यहां इनडायरेक्ट टैक्स और डायरेक्ट टैक्स इनकम टैक्स, क्या इसमें भी कैस्केडिंग इफेक्ट हो रहा है क्या? इसमें भी डबल टैक्सेशन हो रहा है क्या? तो बेटा अब हम इनकम टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स इन दोनों का बेसिक डिफरेंस देखेंगे। प्राइमरीली ध्यान दीजिएगा, प्राइमरीली तो यस ऐसा लग रहा है कि गवर्नमेंट जो एक लाख रुपए पे टैक्स ले चुकी है उसके प्रॉफिट पे फिर से टैक्स ले रही है, मतलब डबल टैक्सेशन कर रही है। ऐसा हमें एज अ लेमैन लग सकता है, एज अ लेमैन लग सकता है, पर रियल सेंस में गवर्नमेंट के ऑब्जेक्ट अलग अलग है। क्या? चलो हिस्ट्री जानते हैं। अगर आप चाणक्य कौटिल्य के जमाने में आते हो तो वो केस में इनकम टैक्स डेवलप हुआ। इनडायरेक्ट टैक्स तो बहुत पुराना है, बहुत पुराना है, यानी बुद्ध के पहले भी ओके ये टैक्स लगता था, या क्राइस्ट के पहले भी ये टैक्स लगता था। पहले वो काइंड में लगता था, अब वो मोनेटरी टर्म में लगता है। जैसे मैंने गब्बर सिंह वाला एग्जाम्पल लिया, ओके, कि भाई किंग को गिफ्ट दो, बिजनेस करो और बर्डन पास ऑन करो, ये बेसिक एग्जाम्पल था। इनकम टैक्स बाद में डेवलप हुआ। अब, अब यहाँ पे कोई इन बिटवीन ये नहीं करेगा, ध्यान से सुना, इनकम टैक्स बाद में डेवलप हुआ।
और ये जो इनकम टैक्स बाद में डेवलप हुआ बेटा, ये क्या ऑब्जेक्ट से डेवलप हुआ? क्या होता था, जब भी किंगडम में जो भी बिजनेसमैन थे, जिसे जिसे संस्कृत में वैश्य कहा जाता था, चार वर्ण थे, ओके वैश्य कहा जाता, मुझे उसकी डिटेल में नहीं जाना है। जो भी बिजनेस करते थे, गवर्नमेंट ने उनके बिजनेस पे, आई रिपीट, उनके बिजनेस पे टैक्स लगाया था। और जो भी गवर्नमेंट ने उनके बिजनेस पे टैक्स लगाया था तो वो बर्डन पास ऑन कर देते थे, यानी ये दस हजार रुपए बर्डन पास ऑन, और उनकी जो बेसिक प्राइस होती थी एक लाख रुपए, उससे वो प्रॉफिट कमाते थे। और प्रॉफिट पे पहले टैक्स नहीं था, इनकम टैक्स नहीं था। तो क्या हुआ कि ये सेलर जो है, ओके, ये बिजनेस करते जा रहे हैं, ध्यान से सुनना, ये बिजनेस करते जा रहे हैं, प्रॉफिट कमाते जा रहे हैं, बिजनेस करते जा रहे हैं, प्रॉफिट कमाते जा रहे हैं, और अगर टैक्स लग रहा है तो पास ऑन, ओके, टैक्स लग रहा है तो पास ऑन, ओके, वो पास ऑन होते जा रहा है। अब इससे क्या हुआ, ये जो बिजनेसमैन है इनके पास पैसा जमाने जमा होने लगा और दो क्लास डेवलप हो गए, रिच क्लास और पुअर क्लास। जिसके पास जो पैसा आ रहा है तो इतना आ रहा है और टैक्स लग रहा है तो पास ऑन पब्लिक पे जा रहा है, और उनका प्रॉफिट उनके पास बचते जा रहा है, उनके तिजोरियों में पैसा ओके बढ़ते जा रहा है, और इकोनॉमी दो पार्ट में डिवाइड होने लगी, ओके, रिच क्लास और पुअर क्लास। तो फिर कुछ किंग ने ये सोचा, ध्यान से सुनना, कुछ किंग ने ये सोचा कि अरे यार अगर हमारे किंगडम में इकोनॉमी अगर अच्छे ढंग से चलानी है, ध्यान से सुनना, अच्छे ढंग से चलानी है तो बैलेंस होनी चाहिए, दो क्लास डिवाइड नहीं होने चाहिए। जैसे आज इंडिया में ऐसा है, ओके, और ये बैलेंस होना बहुत जरूरी है कि कुछ इंडस्ट्रियलिस्ट इनके पास इतना पैसा है कि इंडिया को खरीद सकते हैं, इंडिया को खरीद सकते हैं, इतना पैसा है, ओके, आपको पता है कौन है तो, ओके, तो इतना पैसा है, सब लाइसेंस उनके पास, सब बिजनेस उनके पास, ओके, जियो इंडिया जियो। तो ऐसे केस में कुछ लोग हैं, अंबानी, अदानी, टाटा वगैरह, ये इनके पास बहुत पैसा है। ऐसा नहीं होना चाहिए, इकोनॉमी बैलेंस होनी चाहिए, सबके पास पैसा होना चाहिए, तो यहाँ पे वो कंट्री अच्छे तरह से चलती है। तो तब ये सोचा गया था, ध्यान से सुनो, तब ये सोचा गया कि नहीं यार, जिनके पास पैसा जमा हो रहा है वहां से निकाला जाए, निकाला जाए। और कौटिल्य के जमाने में ये सोचा गया था कि यहाँ पे यार ये इनकम टैक्स जैसा कोई टैक्स आना चाहिए कि जो ओके पैसा जिनके पास पैसा जमा हो रहा है वहां से निकाला जाए और ओके बांटा जाए। जहां मतलब ये जैसे बिल्कुल ओके यहाँ पे समुंदर से पानी ओके यहाँ खींच लेना, सन ओके यहाँ पे सूरज जो है समुंदर से पानी खींचेगा और सभी तरफ बांटेगा। ओके, ये ऐसा पुरानी फ्रेज थी, इंग्लिश में थी। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे <clears throat> इनकम टैक्स की ये पैसे वालों से पैसा निकालो और बांटो तो इकोनॉमी बैलेंस होगी। तो यहां पे पहली बार उन्होंने इनकम टैक्स लगाया। इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट बस ये था, don't allow anybody to accumulate the income, okay, withdraw it and distribute it.
ध्यान से सुनना, don't allow anybody to accumulate the income. Okay, it is dangerous situation for that country, for that kingdom. इसलिए निकालो और बांटो, उसका ऑब्जेक्ट ही अलग था, किसी के पैसा मत जमा करने दो। इसलिए ये टैक्स इनकम पे स्पेशली लगता है, बिजनेस पे नहीं लगता है। इनकम किसी भी तौर से आप ओके कमाते हो, ये टैक्स लगेगा आपको, ये टैक्स लगेगा। आप मेरी बात समझ रहे हो? ओके, तो ये ऑब्जेक्ट था इनकम टैक्स का। आज आप, आपको फ्यूचर में पता चलेगा जब आप इनकम टैक्स पढ़ोगे तो। आज इनकम टैक्स सभी पे नहीं लगता है, जिसने इनकम एक लेवल के ऊपर कमाया उनके ऊपर टैक्स लग रहा है। मतलब पहला स्लैब दस परसेंट और कमाया बीस परसेंट और कमाया तीस परसेंट, निकालो, पैसों वालों से टैक्स निकाला जाता है। तो इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट ये था कि किसी को पैसा एक हद से ज्यादा जमा मत करने दो, निकालो और पब्लिक में बांटो, तो ही इकोनॉमी हम चला पाएंगे। इसलिए, इसलिए इनकम टैक्स ये पर्सनल टैक्स हुआ, इसलिए income tax payable by person directly and he can not pass on. क्यों? क्योंकि उसके तिजोरी से निकाला जा रहा है और पब्लिक में लाया जा रहा है, और वो किसी को पास ऑन नहीं कर सकता है, क्योंकि don't allow anybody to accumulate the income. मेरी बात समझ रहे हो आप? ओके, मेरी बात समझ रहे हो? वो ऑब्जेक्ट था इनकम टैक्स का। तो आईडीटी का ऑब्जेक्ट क्या था? इनडायरेक्ट टैक्स का ऑब्जेक्ट क्या था? इनडायरेक्ट टैक्स का ऑब्जेक्ट, इनडायरेक्ट टैक्स एक बिजनेस टैक्स है। वो जब आप बिजनेस करोगे तो उसका टैक्स लगेगा, क्योंकि बिजनेस करते वक्त आप रिसोर्सेस तो यूज कर रहे हो ना गवर्नमेंट के, और वो रिसोर्सेस यूज करके पैसा तो कमा रहे हो, और गवर्नमेंट को पैसा चाहिए क्योंकि उनको कंट्री चलानी है। तो पहले बिजनेस वाले, तो इन, ये जो इनडायरेक्ट टैक्स है कमोडिटी पे लगाया गया, सर्विसेज पे लगाया गया। जो बिजनेस में आइदर कमोडिटी का बिजनेस करोगे या सर्विस का बिजनेस करोगे या रियल एस्टेट का बिजनेस करोगे, और कौन से बिजनेस है, तीन ही सेक्टर में बिजनेस होते हैं, गुड्स में, सर्विस में या रियल एस्टेट में, तो वो लगाया गया। इसीलिए, इसीलिए ये जो है बहुत अलग-अलग है, ऑब्जेक्ट दोनों के बहुत अलग है। I hope you understood. Income tax का ऑब्जेक्ट है ओके कि किसी को पैसा जमा मत करने दो, निकालो वहां से, और इसका ऑब्जेक्ट बहुत अलग है। इनकम टैक्स इसलिए टैक्स ऑन इनकम है, इनकम अर्निंग एक्टिविटी है, तो इनडायरेक्ट टैक्स ये कमोडिटी और सर्विसेज पे है। तो मैं फिर से अपने पॉइंट पे आता हूं, तो क्या सर ये डबल टैक्सेशन है? ओके, ये डबल टैक्सेशन लगता है पर है नहीं, क्योंकि इसका ऑब्जेक्ट अलग है। इसका ऑब्जेक्ट है तिजोरी से पैसा निकालो, और इसका ऑब्जेक्ट है बिजनेस पे। भाई तू पैसा बिजनेस पे, तूने ट्रांजेक्शन किया, बिजनेस ट्रांजेक्शन, टैक्स दे और बर्डन पास ऑन कर। इसलिए ये डायरेक्ट टैक्स बना और ये इनडायरेक्ट टैक्स बना। तो पहला डिफरेंस, चलो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स में सबको समझ में आया? अगर सबको समझ में आया ओके तो बोलो हाँ सर, जोर से बोलो हाँ सर समझ में आ रहा है बहुत अच्छे से, मैं आपको वेट करूंगा आपके आंसर का। ओके, समझ में आया होगा तो एक लाइक का बटन दबाओ, मेरे लिए नहीं बाकी सबके लिए, मुझे जरूरत नहीं है लाइक के बटन की। ओके, मुझे पता है कि मैं ये सब्जेक्ट कैसे पढ़ाता हूं।
यस मुक्ता, नाजमीन, आया समझ में? वेरी गुड, वेरी गुड। चलो अब मैं थोड़ा इसके और डिटेल में जाता हूं। तो पहली बात दिमाग में फिट कर लो, फिट कर लो, इनडायरेक्ट टैक्स और इनकम टैक्स ये अलग-अलग है, दोनों के ऑब्जेक्ट अलग-अलग है, दोनों का ऑब्जेक्ट ओके, ये बिजनेस टैक्स है तो ये इनकम टैक्स है। दूसरा यहाँ पे तो डिफरेंस अगर हम देखें, डिफरेंस अगर देखें यहाँ पे डायरेक्ट टैक्स मैं लिखवा के दूंगा और इनडायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स, तो डायरेक्ट टैक्स नॉर्मली इनकम पे लगता है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट आपको एक हद से ज्यादा पैसा जमा करने नहीं देगी, वो निकालेगी और लोगों में बांटेगी और इकोनॉमी को बैलेंस करेगी। इनडायरेक्ट टैक्स कमोडिटी पे लगता है, कमोडिटी या सर्विसेज पे लगता है। इसे इसलिए बिजनेस टैक्स कहते हैं, क्योंकि बिजनेस करते वक्त आप गवर्नमेंट के रिसोर्सेस यूज कर रहे हो, पैसा कमा रहे हो, तो इसे बिजनेस टैक्स कहते हैं। ठीक है, कमोडिटी टैक्स। दूसरा, दूसरा ये ट्रांसफरेबल नहीं है, payable by person concern. Okay, जो पर्सन पे लगाया वही देगा, क्योंकि उसके ही तिजोरी से निकालना है, उसको क्यों किसी को ट्रांसफर नहीं करने देगा। पर्सन कंसर्न, स्पेलिंग वगैरह मत देखना बेटा, ओके, मैं कंसेप्ट पे ज़्यादा ध्यान देता हूँ, स्पेलिंग वगैरह आपने समझ लेना क्या है। कभी तो ऐसे डॉक्टर जैसे राइटिंग करूंगा मैं, तब समझ, तब बता दूंगा कि क्या लिखा है मैंने, ठीक है। तो पर्सन कंसर्न, तो यहाँ पे ये ट्रांसफरेबल है, ओके, ये ट्रांसफर होता है from one person to another, and and <clears throat> entire burden is on ultimate consumer. Come on, entire burden is on ultimate consumer. मैं लिखवा दूंगा, डोंट वरी, सिर्फ अभी ध्यान दो। अब एक और बात करना चाहूंगा, आप अपने कॉमन सेंस से बताओ कि किसका कलेक्शन ज्यादा होना चाहिए, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट टैक्स का? मैं वेट कर रहा हूं। यस, यश कह रहा है sir you are looking cool. <laughs> पढ़ बेटा पढ़। <laughs> ओके, यहाँ पे चलिए ये बताओ कि यहाँ पे <clears throat> नालायक पढ़, किसका रेवेन्यू ज्यादा होना चाहिए, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट टैक्स का? तहा का कहना है कि सर डायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू ज्यादा होना चाहिए, मुक्ता का कहना है इनडायरेक्ट टैक्स का। प्रेम, GST तो इनडायरेक्ट टैक्स का पार्ट है, GST पे तो मैं आऊंगा, मुझे सिर्फ डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। कोई डायरेक्ट कह रहा है, कोई इनडायरेक्ट टैक्स कह रहा है, कोई डायरेक्ट टैक्स कह रहा है, कोई इनडायरेक्ट टैक्स कह रहा है। तो यहाँ पे जस्ट मिनट बेटा, चलिए <clears throat> एक एग्जाम्पल लेना चाहूंगा, ठीक है, आपको समझ में आएगा और फिर से मुझे आंसर देना कि रेवेन्यू किसका होना चाहिए। बहुत ही अनस्ट्रक्चर्ड डिस्कशन, क्यों? क्योंकि ये हिस्ट्री और बैकग्राउंड पे है। जैसे कभी जब फैकल्टी आपको पढ़ाती है तो ये बताती है कितने सेक्शंस है, क्या है, क्या पढ़ना है, किससे रिलेटेड है। मैं वहां से स्टार्ट ही नहीं कर रहा हूँ, मैं टैक्स स्ट्रक्चर, फिर वैट, फिर GST, फिर आओगा ऐसा। इसलिए मुझे बिल्कुल जज नहीं करना अगले चार पांच दिन, और अगर आज समझा नहीं तो ऐसा मत करना कि समझ में नहीं आ रहा है, कल बहुत अच्छे से समझ जाएगा, ये मैं लिख कर देता हूँ। बस एक काम करना, कुछ पहले पढ़ के नहीं आना, कोरा कागज, माइंड बिल्कुल कोरा रखना। कोरा कागज था ये मन तेरा, ओके, इस पे नाम लिख दिया मैंने मेरा, ओके, तो मैं आईडीटी इसके ऊपर लिख दूंगा। आज नहीं समझा तो कोई डर की बात नहीं, कल समझ में आ जाएगा। सिर्फ मुझे बोलने दो, मुझे बहुत कुछ आपके साथ बात करनी है, बोलना है, ठीक है। तो यस, किसी ने डायरेक्ट कहा, किसी ने इनडायरेक्ट कहा, ओके, चलिए, किसी ने डायरेक्ट कहा, किसी ने इनडायरेक्ट कहा। अब एक सवाल आपके सामने रखूंगा, ओके ओके, तो एक सवाल रखूंगा, मुझे ये बताओ, ये मैन्युफैक्चरर चॉकलेट बना रहा है और ये चॉकलेट जो है मैन्युफैक्चरर से होलसेल डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर, रिटेलर से अल्टीमेट कंज्यूमर तक चॉकलेट आ रही है। एक छोटा बच्चा भी चॉकलेट खरीद रहा है। जब एक छोटा बच्चा चॉकलेट खरीदता है तो क्या वो इंक्लूसिव ऑफ एमआरपी, एमआरपी में टैक्सेस भी इंक्लूड होते हैं, लिखा होता है इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस। कभी डेयरी मिल्क आपने खरीदी होगी तो लिखा होता है इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस, यस और नो, करेक्ट। या फिर एक बेगर है, ओके, एक बेगर है और वो पार्ले बिस्किट खरीद रहा है, पार्ले के कंपनी में बिस्किट बने, फिर डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेलर और उसके पास आए। एक बेगर भी टैक्स दे रहा है, इनडायरेक्ट टैक्स। मतलब हुआ कि इंडिया में एक छोटे बच्चे से लेके, छोटे बच्चे से लेके तो ओके जिसकी इनकम बहुत कम है बेगर तक, हर बंदा, रिपीट, हर बंदा इनडायरेक्ट टैक्स के रेवेन्यू में कंट्रीब्यूट कर रहा है। क्या मैंने सही कहा? बोलो सर सही कहा। बोलो मालिक मैंने क्या कहा, सही या गलत? यस बोलिए, अरे बोलिए बॉस कि क्या हर बंदा जो कमोडिटी खरीदता है या हर बंदा जो सर्विसेज खरीदता है, क्या हर बंदा कंट्रीब्यूट कर रहा है? यस। आपको नहीं पता, ओके, आप अगर मेरा कोर्स बाय कर रहे हो तो आपने भी गवर्नमेंट के रेवेन्यू में कंट्रीब्यूट किया है। आप भी मोदी जी को कह सकते हो कि सर हम डेली सुबह से रात तक ओके गवर्नमेंट के रेवेन्यू में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। ओके, सुबह उठते हो आप, ओके नाश्ता करने जाते हो, बिस्किट खरीदते हो, कंट्रीब्यूट किया, ऑटो में बैठते हो, ओके बस में बैठते हो, सर्विसेज लगी, सर्विस GST लगा, उसमें कंट्रीब्यूट किया, आपने क्लास लगाया। अरे डेली आप गवर्नमेंट के रेवेन्यू में कंट्रीब्यूट करते हो, आपको हक बनता है। जितनी सुबह से लेकर शाम तक जितनी भी चीजें आपने खरीदी, जितने भी सर्विसेज आपने ली, आपने कंट्रीब्यूट किया है। मोदी जी हमें भी हक बनता है, हम भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। अरे हाँ या ना? बोलिए हाँ। तो बेटा यहां बेगर भी टैक्स दे रहा है, एक छोटा बच्चा भी टैक्स दे रहा है, इनडायरेक्ट टैक्स। नाउ पर मैंने कभी ये नहीं सुना, सुनिए ध्यान से, कभी ये नहीं सुना कि एक बेगर जो है इनकम टैक्स दे रहा है। इन, ओके बेगर का पैन है, पैन पता है आपको क्या होता है? Permanent account number. Okay beggar का पैन है और वो इनकम टैक्स दे रहा है। ओके कि भाई हाँ, बॉम्बे, एक्सेप्ट बॉम्बे के बेगर्स <laughs> एक्सेप्ट बॉम्बे के बेगर्स, ओके हो सकता है उनकी इनकम बहुत हो सकती है, लेकिन मैंने कभी नहीं देखा कि बेगर पैन, ओके, पैन है, इनकम टैक्स रिटर्न भर रहा है, इनकम टैक्स दे रहा है, उसका भी नाम हो रहा है कि इस बेगर ने इनकम टैक्स दिया, ओके उसको यहाँ पे गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में यहाँ पे उसका नाम आ रहा है। कभी सुना है आपने? ना, ना सुना है ना। यस करेक्ट, छोटा बच्चा कोई इनकम टैक्स नहीं दे रहा है पर वो आईडीटी दे रहा है, इनडायरेक्ट टैक्स दे रहा है। ओके बेगर इनडायरेक्ट टैक्स दे रहा है पर वो इनकम टैक्स नहीं दे रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि आप ही बता दो कि किसका रेवेन्यू ज्यादा होना चाहिए, किसका, डायरेक्ट टैक्स का या इनडायरेक्ट टैक्स का? अब बताओ मुझे, अब इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जितने भी कंफ्यूजन मैं देख रहा था अब कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बताओ ओके डायरेक्ट टैक्स का या इनडायरेक्ट टैक्स का? बोलो फटाफट, बोलो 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 बच्चों बोलो। अब सबके आंसर मुझे चाहिए कॉमन कि किसका ज्यादा होना चाहिए। जब एक बच्चा कंट्रीब्यूट कर रहा है यार, एक बेगर कंट्रीब्यूट कर रहा है इनडायरेक्ट टैक्स में। यस, मुक्ता का आंसर है IDT, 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 very good. और कितने स्टूडेंट कहना चाहेंगे इनडायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू ज्यादा है, है ना बेटा? ओके तो इनडायरेक्ट टैक्स बहुत इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट के लिए, उसका रेवेन्यू भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आज GST बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं ऐसा वैसा सब्जेक्ट नहीं पढ़ाता हूं, मैं तो इनडायरेक्ट टैक्स पढ़ाता हूँ। <laughs> ओके जस्ट जोकिंग यार, लेकिन मैं वो टैक्स पढ़ाता हूँ जिससे बहुत पैसा कमाया जाता है और आप भी कमाओगे। GST बेटा आज इतना कंफ्यूजिंग लॉ है, ओके गोल्ड माइन है, इसमें प्रैक्टिस करोगे तो आप ओके लोगों को समझ में ही नहीं आ रहा है, और <clears throat> मैं आपको समझा रहा हूं, आप आगे इस पे प्रैक्टिस करोगे बहुत पैसा कमाओगे। चलिए तो यहाँ पे <clears throat> ये हुआ ना इनडायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू, तो बिल्कुल सही बात है बेटा। गवर्नमेंट का जो टोटल रेवेन्यू है उसमें इनडायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू 60 टू 65% कंट्रीब्यूट करता है और डायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू कंपैरेटिवली कम है, क्योंकि डायरेक्ट टैक्स का ऑब्जेक्ट है जिनके पास पैसा हो उस पर टैक्स लगाओ। ओके, और वो ओके जैसे जैसे पैसा बढ़ेगा वैसे वैसे टैक्स लगेगा। इसलिए अगर हम डिस्कशन की बात करें कि भाई यहाँ पे डिफरेंस की बात करें डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स में, ओके तो यहाँ रेवेन्यू कंपैरेटिवली रेस, रेवेन्यू जो है ये कम रहेगा, तो यहाँ पे रेवेन्यू मोर रहेगा, रेवेन्यू मोर रहेगा। ओके, ये रेवेन्यू यहाँ कम लग-, रहता है तो यहाँ पे रेवेन्यू ज़्यादा रहता है गवर्नमेंट का, अगर दोनों में कंपैरिजन किया जाए। ओके, ये हुई ना बात। ओके, यहाँ पे सभी इनडायरेक्ट टैक्स के बारे में कह रहे हैं कि इनडायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू जो ज़्यादा रहेगा। आ, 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 ठीक है ना। अब डिस्कशन को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं, होले होले चलिए। ओके, तो नाउ अब देखिए, मुझे आपसे एक सवाल है। इनकम टैक्स, इनकम टैक्स और IDT Indirect Tax, ये आप डेवलप करोगे। मेरा तरीका है बेटा कि चीजें, चीजें आपने डेवलप करना चाहिए। मैं फटाफट बता के आगे बढ़ जाऊँ, ओके मैंने मैक्सिमम कवर कर लिया, ऐसा नहीं है। मैं आपको सिंथेसाइज करूँगा, एक छोटे पौधे को जैसा पानी मैं दूँगा, ओके मैं फर्टिलाइजर दूँगा, लेकिन डेवलप तो उसको ही होना पड़ेगा। इसलिए आपको आजू बाजू की चीजें बताऊँगा, कंक्लूजन तो आपको लेना है, ठीक है। तो नाउ यहाँ पे इनकम टैक्स, मुझे बताओ, एक सेलर है और एक बायर है, अलग अलग बायर है, और ये पूरे ट्रांजैक्शंस कर रहा है, ये ऐसे कंटिन्यूअस सेल परचेस के ट्रांजैक्शन कर रहा है। यहाँ पे प्राइस एक हज़ार रुपये, फिर प्राइस दो हज़ार रुपये, फिर प्राइस तीन हज़ार रुपये, बिल बना रहा है, फिर प्राइस यहाँ पे दो हज़ार रुपये, ये सेल कर रहा है। तो जब ये बंदे से इनकम टैक्स पे करवाना है, <clears throat> ये बंदे से इनकम टैक्स पे करवाना है, तो मेरा आपसे सवाल है कि इसका टोटल टर्नओवर हुआ, ओके मैं लूँगा टर्नओवर, ये वर्ड को तो आप जानते हो, टोटल टर्नओवर तीन हज़ार प्लस तीन हज़ार छः हज़ार प्लस दो हज़ार आठ हज़ार रुपये हुआ, आठ हज़ार। तो इनकम टैक्स यहाँ पे, इनकम टैक्स यहाँ पे, अब पहला सवाल, क्या आठ हज़ार पे लगेगा? आठ हज़ार पे लगेगा जो उसका टोटल टर्नओवर है, या फिर, या फिर आठ हज़ार minus trading expenses minus profit and loss expenses, यानी लेस एक्सपेंसेस होंगे, लेस एक्सपेंसेस यहाँ पे सात हजार रुपये और नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट एक हजार रुपये। तो मुझे आप बताइए इनकम टैक्स कितने पे आएगा? टोटल आठ हजार पे आएगा या फिर एक हजार पे आएगा? ओके, वेट करूँगा आपके सामने, ओके ये वेट करूँगा आपके सवाल जवाब, आपके आंसर का, जो मैंने सवाल पूछा आपके जवाब का वेट करूँगा। प्रेम का आंसर आया एक हजार रुपए।
कोई लाइफ लाइन यूज करना चाहोगे? प्रेम, परुल का आंसर आया, परुल दो के सेकंड केस, हाँ सेकंड केस में एक हजार, सबका एक हजार पे आ रहा है, सभी का आंसर एक हजार पे आ रहा है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। ओके, यानी आपका इनकम टैक्स जो है वो एक हजार पे आना चाहिए, सभी का ये आंसर है। यानी इनकम टैक्स ऑब्वियसली है, तिजोरी टैक्स है, जितना कमाओगे उस पर ही आएगा खर्चा जाके, सभी कह रहे हैं एक हजार पे आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन सामने, गवर्नमेंट को ये बंदे से टैक्स कलेक्ट करना है और इनकम टैक्स कलेक्ट करना है, किससे? सप्लायर से इनकम टैक्स करने का, और उसके प्रॉफिट पे कलेक्ट करना है। अब पहला ट्रांज, ध्यान से सुनना, पहला ट्रांजैक्शन हुआ एक हजार का, पहला ट्रांजैक्शन हुआ एक हजार का। क्या गवर्नमेंट ट्रांजैक्शन होते ही, अब मुझे इसका आंसर थोड़ा डिटेल में लिख के देना, ठीक है। क्या गवर्नमेंट, जैसा पहला ट्रांजैक्शन हुआ, ओके, एक हजार का इसने ट्रांजैक्शन किया और कुछ इनकम तो कमाया होगा उसने वो ट्रांजैक्शन पे, कुछ तो नेट प्रॉफिट कमाया होगा, इनकम कमाया होगा। तो गवर्नमेंट ने कहा अच्छा तुझे एक हजार, एक हजार में इनकम मिल गई, ओके तुझे मिली, मुझको भी चाहिए भाई, मुझको भी चाहिए, ओके तुझको मिला मुझको भी चाहिए। तो मुझे ये बताओ कि यहाँ पे एक हजार रुपए का उसने सेल किया, उसमें कुछ तो प्रॉफिट कमाया होगा, तो क्या वो जो उसने प्रॉफिट कमाया, गवर्नमेंट इमीडिएटली सेल ट्रांजैक्शन होते ही, सेल ट्रांजैक्शन होते ही हमें इनकम टैक्स चाहिए, क्या गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है? क्या गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है? मुझे जवाब चाहिए, मुझे जवाब चाहिए। अगर कर सकती है तो क्यों, उसका भी रीजन चाहिए, और नहीं कर सकती है तो क्यों, उसका भी रीजन चाहिए, उसका भी रीजन चाहिए। बोलिए बोलिए। असेसमेंट ईयर में होगा तो प्रोविजन ईयर में करना पड़ेगा। चलो प्रेम ने आंसर दिया। नहीं नहीं नहीं, आप आंसर सही ढंग से दो। क्या वो immediate income tax, okay answer आया नो सर, इमीडिएट नहीं कलेक्ट सकते। ओके एक आंसर तहा का आया no, after period of twelve months, twelve months का पीरियड होना चाहिए। नो इनकम टैक्स है sir, after all transaction on the net profit, हम नेट प्रॉफिट पे लगा रहे इसलिए इमीडिएट कलेक्ट नहीं कर सकते। हाँ, सेंसिबल इन्वेस्टिंग, सेंसिबल इन्वेस्टिंग का आंसर बड़ा सेंसिबल आंसर आया। ओके सर, रोज प्रॉफिट नहीं कैलकुलेट हो सकता है। क्या आप जवाब दोगे कि सर हर ट्रांजैक्शन वाइज हम प्रॉफिट क्यों नहीं कैलकुलेट कर सकते? ओके, क्या ट्रांजैक्शन वाइज हम क्यों नहीं प्रॉफिट कैलकुलेट कर सकते? जवाब दीजिए सर। बिजनेस करेंगे कि प्रॉफिट निकलेंगे, निकलेंगे, निकालेंगे? यस, ये भी सही है। इनकम ऑन प्रीवियस ईयर, ये सब टेक्निकल वर्ड है। असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर आपको आपके फैकल्टी ने पढ़ाया। मुझे एक लेमैन जैसा आंसर चाहिए, जैसे सेंसिबल ने दिया, सेंसिबल इन्वेस्टिंग ने दिया, लेमैन जैसा आंसर चाहिए।
ओके, उमेश ने भी अच्छा आंसर दिया, बिकॉज सर हमें एग्जैक्ट इनकम पता नहीं चलती है ट्रांजैक्शन वाइज। क्यों नहीं पता चलती है उमेश? ओके, एक बार बता देना यार, क्यों नहीं पता चलती है? ओके, ट्रांजैक्शन वाइज इनकम मैं आपको डायरेक्ट कोई चीजें नहीं बताऊंगा, मैं इनडायरेक्ट ही डेवलप करवाऊंगा, आप आंसर दोगे उसका। ओके, ये ऐसा कभी नहीं बताऊंगा कि असेसमेंट ईयर आ गया एंड प्रीवियस ईयर आ गया एंड प्रीवियस ईयर का असेसमेंट ईयर में होता है। नहीं, आपको समझना चाहिए कि ये डेवलप कंसेप्ट कैसे आया। मैं मानता हूं। ओके, एक सवाल आया मासूम का, sir because tax happen daily which is tough to calculate profit daily. हाँ मैं मानता हूं ना डेली टफ है, पर क्यों? क्योंकि बेटा अगर आपने थोड़ा बहुत भी अगर पढ़ा होगा कॉस्टिंग प्रिंसिपल, तो कुछ एक्सपेंसेस डायरेक्ट होते हैं, कुछ एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट होते हैं, कुछ एक्सपेंसेस वेरिएबल होते हैं, कुछ एक्सपेंसेस फिक्स होते हैं। जैसा रेंट जो है ओके फिक्स एक्सपेंसेस है वो मंथली क्वांटिफाई होता है। ओके, कुछ एक्सपेंसेस जो है ओके हाफ ईयरली क्वांटिफाई होते हैं, कुछ ही एक्सपेंसेस ईयरली क्वांटिफाई होते हैं। क्या आप मेरी बात से एग्री हो? यस और नो? क्योंकि हमें एक्सपेंसेस का तो डिडक्शन देना है, पर ट्रांजेक्शन वाइज एक्सपेंसेस निकालना बड़ा मुश्किल होता है। हाँ, हम एस्टिमेशन कर सकते हैं पर एक्चुअल नहीं निकाल सकते। हम एस्टिमेशन कर सकते हैं पर एक्चुअल नहीं निकाल सकते। तो बेटा इसीलिए इसीलिए गवर्नमेंट को यह पता था कि भाई इनकम टैक्स जब हम कलेक्ट करने जाएंगे वो भी नेट प्रॉफिट पे कलेक्ट करने जाएंगे। सुनना, नेट प्रॉफिट पे कलेक्ट करने जाएंगे तो ये नेट प्रॉफिट हर ट्रांजैक्शन वाइज नहीं निकाल सकते हम, इसके लिए कुछ पीरियड रखना पड़ेगा, और वो पीरियड रखा गया ट्वेल्व मंथ्स। वो पीरियड रखा गया ट्वेल्व मंथ्स। ओके, क्यों? क्योंकि अकाउंटिंग जो डेवलप हुई वो साल भर की अकाउंटिंग डेवलप हुई, इसलिए अकाउंटिंग को ध्यान में रखते हुए वो पीरियड डिसाइड किया गया ट्वेल्व मंथ्स। और यहां से यहां से पिक्चर में आया कि देखो भाई, हम हर मंथ में तो आपसे इनकम टैक्स मांगने नहीं आएंगे, क्योंकि हर मंथ में एक्सपेंसेस क्वांटिफाई नहीं होते, क्योंकि कुछ एक्सपेंसेस फिक्स होते हैं। ओके, तो हम आपसे जो टैक्स लेंगे ओके साल होने के बाद लेंगे। Come on come on, okay हम आपसे, ओके मैं आपका ध्यान चाहूंगा। ओके, तो हम आपसे टैक्स जो लेंगे वो क्या साल होने के बाद लेंगे। और फिर पिक्चर में आया ओके कि क्या previous year and assessment year. Okay, यानी पूरा साल होने दो प्रीवियस ईयर और फिर उसको असेस करेंगे असेसमेंट ईयर। यानी आप ओके पूरे साल भर का ट्रायल बैलेंस बनाओ, पूरे साल भर का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाओ, पूरे साल भर का एक्सपेंसेस क्लेम करो और साल भर का जो नेट प्रॉफिट आए उस पर हमें टैक्स दो। हाँ, फिर बाद में वो बात अलग है कि एडवांस टैक्स वगैरह कंसेप्ट आया, पर वो अभी हम डिस्कशन में नहीं जाएंगे। इसलिए यहाँ पे जो टैक्स असेसमेंट होता है, कम ऑन ओके, इसलिए यहाँ जो टैक्स असेसमेंट होता है वो प्रीवियस ईयर का असेसमेंट ईयर में होता है, क्योंकि पूरा साल होने दो, कमाओ। गवर्नमेंट कहती है कमाओ कमाओ यार, पूरा साल भर कमाओ। ओके, और ओके, मज्जा करो मज्जा, ओके ओके, तू मज्जा कर मैं भी मज्जा करता हूँ, ओके, गवर्नमेंट कमाने देगी। ओके, तो ये सप्लायर क्या, सप्लायर एक हजार रुपये आया, ओके, इसके जेब में आ गया प्रॉफिट, मजा कर रहा है, अभी तक टैक्स नहीं दिया गवर्नमेंट को, फिर और पैसा आया, ये मजा, और प्रॉफिट आ गया, और उसके इसके जेब में पैसा आ गया, इसके जेब में पैसा आ गया, इसके जेब में पैसा आ गया, और पूरे साल भर में जो पैसा आएगा फिर क्वांटिफाई कर और हमें टैक्स दे। इसलिए यहाँ पे प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर पिक्चर में आया। यस और नो? यस सर, ओके। लेकिन आपसे एक सवाल पूछता हूं, अगर सप्लायर सेल कर रहा है बायर को, सेल कर रहा है, प्राइस है एक हजार रुपए, एक हजार रुपए, और इसके ऊपर इनडायरेक्ट टैक्स लगाना है, तो मैं यहां इनडायरेक्ट टैक्स में असेसमेंट ईयरली करूंगा। पहले तो मुझे बताओ इनडायरेक्ट टैक्स नेट प्रॉफिट पे लगेगा या आपके प्राइस पे लगेगा? कम ऑन, मुझे आंसर चाहिए। इनडायरेक्ट टैक्स नेट प्रॉफिट पे लगेगा या आपके प्राइस पे लगेगा? बताइए फटाफट, क्योंकि ये बिजनेस टैक्स है और आपके बिजनेस करने की वैल्यू एक हजार रुपए है, आपने एक हजार का बिजनेस किया है। बताइए, प्राइस पे लगेगा ना? प्राइस पे लगेगा ना? वेरी गुड वेरी गुड, सब प्राइस एक हजार पे लगेगा। अब मेरा दूसरा सवाल है, मुझे दस परसेंट इसके प्राइस पे लेना है और पास ऑन भी करना है, इमीडिएट, बाद में आने वाला नहीं है। ओके, ऐसा नहीं होगा कि सप्लायर ने एक हजार में दे दिया बायर को और कहा कि आना बाद में मस्त पैकी मैं तुझे तेरे से टैक्स लूंगा, मस्त पैकी आना ना धोखे। ओके, तो मुझे आपसे एक सवाल करना है कि सप्लायर को टैक्स लगाना भी है और पास ऑन भी करना है, तो ये टैक्स मैं पीरियड वाइज क्वांटिफाई करूं या ट्रांजैक्शन वाइज क्वांटिफाई करूं? जैसे इनकम टैक्स तो क्लियर हो गया, इनकम टैक्स जब क्वांटिफाई होगा, कैलकुलेट होगा, वो पीरियड वाइज होगा और वो प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर के बेस पे होगा। लेकिन indirect tax, come on, I need your attention, indirect tax ये पीरियड वाइज जाएगा या ट्रांजैक्शन वाइज जाएगा? बताओ आपका लॉजिक क्या कहता है। Okay, I need your involvement, don't be a dumb. Okay, मुझे जो भी सुन रहा है एक एक बंदा मुझे अपने ओके अपना व्यू कंट्रीब्यूट करेगा तो ही मजा आएगा डिस्कशन में बेटा। चलिए बोलो फटाफट। ओके, ये ईयर वाइज या ट्रांजैक्शन वाइज क्वांटिफाई करेंगे?
Very good Ishika, Parul, Anshul, Gyaneshwar, Umesh, Vansh, सभी ने कहा ट्रांजैक्शन वाइज। ऐसे तो लॉ बनता है यार। ओके, जब पूरी और डेमोक्रेसी है इंडिया में, जब सब जो कह रहे हैं वही तो लॉ है, सब जो कह रहे वही तो लॉ है। देखो हमने लॉ बना लिया, हमने लॉ बना लिया। ओके, यानी यहाँ इनडायरेक्ट टैक्स ट्रांजैक्शन वाइज होता है। ओके, ट्रांजैक्शन वाइज क्वांटिफाई करना पड़ेगा और पास ऑन करना पड़ेगा, इसीलिए दोनों टैक्स का दूर दूर का रिश्ता नहीं है। ओके, इनकम टैक्स के अप्रोच ही अलग है और इनडायरेक्ट टैक्स का अप्रोच ही अलग है, इसलिए आपने अभी इसी मूवमेंट पे कहता हूं कंपेयर मत करना। इसका अप्रोच है इनकम अर्निंग पे है। ओके, ये, ये असेसमेंट ईयर प्रीवियस ईयर होता है, ये ट्रांजैक्शन वाइज होता है, इसीलिए इनडायरेक्ट टैक्स में ऐसे वर्ड नहीं आएंगे assessment year and previous year and ये ईयर एंड वो ईयर। ट्रांजैक्शन, हर ट्रांजैक्शन पे क्वांटिफाई होगा। ओके, पहला हुआ भाई क्वांटिफाई कर पास ऑन, क्वांटिफाई कर पास ऑन, क्वांटिफाई कर पास ऑन। ये समझा कि नहीं समझा आपको? अगर समझा होगा तो बोलिए हाँ सर, ओके बहुत अच्छे से समझा और मजा आ गया, और एक लाइक का बटन दबा दीजिएगा, मेरे लिए नहीं बाकियों के लिए। <laughs> ठीक है। <laughs> ये आजकल जमाना लाइक का हो गया बेटा, यूट्यूब का जमाना हो गया। मैं 16 साल से पढ़ा रहा हूँ, मोर देन 1 लाख स्टूडेंट्स मैंने पढ़ा दिए फाइनल इंटर लेवल पे। ओके, तो मैं कभी क्रेडिट नहीं लेता था, पर जमाना हो गया लाइक का, तो आप कर दीजिए मेरे लिए लाइक। <laughs> चलिए, ट्रांजेक्शन वाइज होगा, इसलिए बेटा यहाँ प्रीवियस ईयर और करंट ईयर नहीं आएगा, ठीक है। और दोनों के अप्रोच अलग है, प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है आपने इसको मर्ज मत करना, इसको मर्ज मत करना। Is it clear? तो, तो अब इसी एग्जाम्पल से एक सवाल और पूछना चाहूंगा, इसी एग्जाम्पल से एक सवाल और पूछना चाहूंगा। मुझे ये बताइए कि गवर्नमेंट की, क्योंकि ये टैक्स तो गवर्नमेंट को कलेक्ट करना है, इनकम टैक्स भी गवर्नमेंट को कलेक्ट करना है, इनडायरेक्ट टैक्स भी गवर्नमेंट को कलेक्ट करना है, ठीक है। और गवर्नमेंट ये टैक्स कलेक्ट करने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन पूरा बनाती है। जैसे मोटर व्हीकल एक्ट के तहत, ध्यान सुनना, मोटर व्हीकल एक्ट के तहत आपके मोटर व्हीकल पे कंट्रोल करना है, ट्रैफिक रूल आप फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं कंट्रोल करना है, तो गवर्नमेंट उसके लिए आरटीओ डिपार्टमेंट फिक्स करती है, फिर आरटीओ ऑफिसर लगाती है, हर चौक पे खड़ा करती है, उनको सैलरी देती है। ऐसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बनाएगी, ऐसे GST डिपार्टमेंट बनाएगी, कहेगी कि जाओ हर बिजनेसमैन के रिकॉर्ड चेक करो, स्क्रूटिनी करो, रेड करो, इन्वेस्टिगेशन करो, देखो कि सब टैक्स पे कर रहे हैं कि नहीं पे कर रहे हैं, अच्छे से सही ढंग से पे कर रहे हैं कि नहीं पे कर रहे हैं। गवर्नमेंट ये पैसा कलेक्ट करने के लिए खर्चा भी करेगी, क्योंकि उनको टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट करना है और उसके लिए इतने डिपार्टमेंट सेटअप करेगी, ऑफिसर सेटअप करेगी, पूरे इंडिया में अपनी सेना लगाएगी और जाओ कहेगी अपने सेना को फैल जाओ, commissioner, chief commissioner, additional commissioner, joint commissioner, assistant commissioner, deputy commissioner, inspector, superintendent of income tax या GST, सबको बोलेंगे जाओ फैल जाओ और देखो कि सब लोग बराबर टैक्स दे रहे कि नहीं दे रहे, नहीं दे रहे होगे तो पनिश करो, जेल करो, ये करो वो करो, करेगी गवर्नमेंट। अब आपसे एक सिंपल सवाल, आपका कॉमन सेंस क्या कहता है, गवर्नमेंट का खर्चा कहाँ ज्यादा होगा, इनकम टैक्स कलेक्ट करने में ज्यादा होगा या इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्ट करने में ज्यादा होगा? ओके, गवर्नमेंट का खर्चा कहाँ ज्यादा होगा बताइए फटाफट, बोलो फटाफट। मुक्ता का कहना है कि गवर्नमेंट का खर्चा इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्ट करने में ज्यादा होगा। सेंसिबल का कहना है इनकम टैक्स, अनिश का कहना है इनकम टैक्स, मासूम का कहना है इनडायरेक्ट टैक्स। अच्छा अच्छा <clears throat> आपका कहना है इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्ट करने में ज्यादा होगा, इनकम टैक्स कलेक्ट करने में कम होगा। ठीक है, मुझे आपसे एक सवाल पूछना है। मुझे बताओ कि अगर कोई पैसा आपकी जेब में आ जाए, आपके पॉकेट में आ जाए, और वो पैसा पहले तो पूरा आपके पॉकेट में आ गया, ओके, और पूरा पैसा पॉकेट में आने के बाद एक साल बाद गवर्नमेंट को देना है, क्योंकि आपका असेसमेंट ईयर नेक्स्ट ईयर आएगा, ओके, तो एक साल बाद गवर्नमेंट को देना है, ठीक है, क्या आपका मन मानेगा एक साल बाद? क्योंकि पैसा आ गया, खर्चा भी कर दिया, मौज मस्ती हो गई, ओके, खाना पीना भी हो गया, ओके, और फिर एक साल बाद गवर्नमेंट को देना है, क्या आप दे पाओगे गवर्नमेंट को? दूसरा दूसरा इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स तो क्या है बेटा, दस परसेंट टैक्स लगा दिया, ओके, और गवर्नमेंट को पे कर दिया, गवर्नमेंट को पे कर दिया और पास ऑन, ठीक है, पास ऑन। डायरेक्ट टैक्स आप पास ऑन नहीं करोगे, इनडायरेक्ट टैक्स आप पास ऑन करोगे। साइकोलॉजी से बताओ कि कहां यहां पे टैक्स न देने की साइकोलॉजी तैयार होगी। डायरेक्ट टैक्स में क्या है, एक बिजनेसमैन, ठीक है ना भाई, मुझे टैक्स लग रहा है, मैं गवर्नमेंट को दे रहा हूं एंड पास ऑन, फिर आगे पास ऑन, फिर wholesaler pass on, retailer pass on, ultimate consumer तक। और यहां पे आप पास ऑन नहीं कर सकते हो, ये तो आपके जेब को, पॉकेट को लगेगा और आप गवर्नमेंट को दे रहे हो। तो मुझे बताओ टैक्स अवॉइड करने की साइकोलॉजी कहां ज्यादा रहेगी, इनकम टैक्स में या इनडायरेक्ट टैक्स में? इसका आंसर तो सही दो। टैक्स अवॉइड करने की यहां पे साइकोलॉजी कहां रहेगी? मुझे आपका इन्वॉल्वमेंट चाहिए, everybody must involve in our discussion. Yes, डायरेक्ट टैक्स में परुल का कहना है सर गवर्नमेंट को एक्स्ट्रा एफर्ट करने पड़ेंगे डायरेक्ट टैक्स में टैक्स कलेक्ट करने के लिए। चलो यहाँ तो सब ओके, यहाँ तो सब एग्री है। इनकम टैक्स में एक बार पैसा जेब में आ गया ना, अब आपको बताओ क्या, पैसा एक बार जेब में आता है, यहाँ ना दिल को दो चीजें, ओके, एक तो पैसा और दूसरा आपको पता है, एक बार यहाँ आ गई ना, निकालना बड़ा मुश्किल है, यहाँ से निकालना बड़ा मुश्किल है। ओके, तो ये तो एक्सपीरियंस आपको होगा कि यहाँ आने वाली चीज निकलती बहुत मुश्किल से है। तो अब ऐसे केस में <clears throat> हमारा भी जमाना था, हमने भी बहुत सी चीजें यहाँ बैठाई थी। <laughs> तो चलिए, तो इनकम टैक्स में साइकोलॉजी बहुत ज़्यादा है टैक्स अवॉइड करने की, इनडायरेक्ट टैक्स में साइकोलॉजी कम है। क्यों? क्योंकि बर्डन अगर आ भी रहा है तो पास ऑन हो रहा है। तो एक बिजनेसमैन का क्या सोचता है, जैसे आपके केस में मुझे ज-, मैं आपको जब आप एडमिशन लोगे तो GST लगेगा, तो मैं GST गवर्नमेंट को क्यों नहीं दूंगा यार, मेरा क्या जा रहा है, गवर्नमेंट को दे रहा हूँ पास ऑन, मैं आपसे कलेक्ट कर रहा हूँ, मेरा क्या जा रहा है, मैं क्यों अवॉइड करूँ? क्योंकि अगर मैंने टैक्स छुपाया तो अननेसेसरी मेरा बिजनेस गवर्नमेंट बंद कर देगी, रेड करेगी, अरेस्ट करेगी, इंप्रिजनमेंट करेगी, दुनिया भर की एक्शन मेरे अगेंस्ट मिलेगी। अब मैं क्या करूँ, मैं तो भाई मैं आपसे ले रहा हूँ, गवर्नमेंट को पे रहा हूँ, पे कर रहा हूँ, बात खत्म। पर इनकम टैक्स में यहाँ पे डायरेक्ट, अ, साइकोलॉजी बहुत ज्यादा है अवॉइड करने की। और बेटा जहां सिग्नल तोड़ने की आदतें ज्यादा है ना, वहां आरटीओ ज्यादा लगाए जाते हैं। और जो क-, जहां डिसिप्लिन है ना, वहां एक सिग्नल पे आपको आरटीओ दिखेगा भी नहीं। कहीं पुणे में तो आप देखोगे, दिल्ली में देखोगे, मुंबई में एक सिग्नल पे दस दस आरटीओ हो गए। इन शॉर्ट इनकम टैक्स में टैक्स अवॉइड करने की साइकोलॉजी बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। लोग बहुत छुपाते हैं क्योंकि वो पिंच करता है तुम्हारे दिल को, और कि तुम पास ऑन भी नहीं कर सकते, तुम्हारे तिजोरी में से पैसा निकाल के लेके जाता है। ऐसे सिचुएशन में जहां साइकोलॉजी ज्यादा है वहां ऑफिसर ज्यादा लगाने पड़ते हैं टैक्स कलेक्शन के लिए, रेड करवानी पड़ती है, इन्वेस्टिगेशन करवाना पड़ता है। और जीएस इनडायरेक्ट टैक्स में कम है साइकोलॉजी, इसलिए ऐसे केस में यहाँ इतने ऑफिसर नहीं होते। मतलब, मतलब कंक्लूड करता हूँ बेटा, इनकम टैक्स में गवर्नमेंट का खर्चा बहुत ज्यादा है टैक्स कलेक्शन का अगर हम कंपेयर करें, और इनडायरेक्ट टैक्स में कम है। मतलब सी दिस आयरनी। ओके, जहां तक हम बात करें रेवेन्यू की, तो ओके यहाँ पे डायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू कम है, पर इनडायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू क्या, इनडायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू ज्यादा है। और जहां तक हम कॉस्ट ऑफ कलेक्शन की बात करें, cost of collection, come on ध्यान से सुनो, कॉस्ट ऑफ कलेक्शन, तो यहाँ डायरेक्ट टैक्स की कॉस्ट ऑफ कलेक्शन मोर है और यहाँ cost of collection, cost of collection ओके, यहाँ पे लेस है। Okay, see this irony, revenue कम कॉस्ट ज्यादा, रेवेन्यू ज्यादा कॉस्ट कलेक्शन। तो सर तो हम तो इनकम टैक्स में लॉस में चले गए क्योंकि रेवेन्यू कम है कॉस्ट ज्यादा। ये कॉस्ट कंपैरिजन में है, मतलब ऑब्वियसली अगर हम ऐसा कंपेयर करें, ऐसा कंपेयर करें तो रेवेन्यू ज्यादा ही है कॉस्ट के हिसाब से, लेकिन अगर हम आईडीटी के साथ कंपेयर करें तो फिर ओके इसकी कॉस्ट और इसकी कॉस्ट कंपेयर करें तो ऐसे सिचुएशन में ओके इसकी कॉस्ट ज्यादा लगती है एज कंपेयर टू आईडीटी। और ये मैं मानता हूं, मैं मानता हूं बिल्कुल सही है आपका। ओके हम छुपाते हैं इनकम टैक्स, एक बार पैसा आ गया घर में, ऐसा आपने देखा होगा अगर आपके यहाँ बिजनेस होगा तो ओके घर में कमाने वाला एक होता है पर हम रिटर्न सबके भरते हैं इनकम टैक्स में, क्योंकि वो इनकम को डाइवर्ट कर देते हैं, बेसिक एग्जाम्पशन लेते हैं। ओके तो छुपाते हैं इनकम टैक्स में, तो छुपाने की यहाँ ओके साइकोलॉजी बहुत ज्यादा है। आप मेरी बात समझ रहे हो बेटा? तो चलिए ओके यहाँ पे <clears throat> हमने ये कुछ डिफरेंसेस देखे between direct and indirect taxes. तो चलिए बेटा यहाँ पे ये डिफरेंसेस लिख लेते हैं, यस और नो। पर उसके पहले आप नेक्स्ट पेज पे आओगे तो एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, वो एग्जाम्पल ये देखिए बेटा, यह एग्जाम्पल दिया है। A manufacturer of toothpaste, he has done only a single sale in financial year 1819 of rupees 20 lakhs. He has incurred the following expenses to run the business in a financial year. उसका सेल जो हुआ है एक ही सेल है पूरे फाइनेंशियल ईयर में, अज्यूम करो, यानी उसका टर्नओवर 20 लाख का है। सैलरी और wages, electricity, printing, stationery, other expenses, bank charges. Okay, he also liable to pay tax on sale, और वो कितना बेटा? 10%। प्रेम पूछ रहा है सर आप कितना टैक्स पे करते हो? बहुत कम पे करता हूँ बेटा, मुझे मेरे कंपनी से सैलरी मिलती है, ओके मैं सैलरीड हूँ, बहुत कम पे करता हूँ। <laughs> ठीक है, तो यहाँ पे 10% calculate direct and indirect taxes, यानी आपको दो कॉलम करो, एक है इनडायरेक्ट टैक्सेस, इसी ट्रांजेक्शन का इनडायरेक्ट टैक्स आपको निकालना है तो कैसे, और इसी ट्रांजेक्शन का डायरेक्ट टैक्स आपको निकालना है तो कैसे, इनडायरेक्ट टैक्स और डायरेक्ट टैक्स। ठीक है, अब इनडायरेक्ट टैक्स जब आप निकालोगे ओके तो सिंपल है, इनडायरेक्ट टैक्स तो आपकी जो सेल प्राइस है, कितनी सेल प्राइस है बेटा? 20 लैक्स, 20 लैक्स का 10% टैक्स, तो price of goods यहाँ पे ट्वेंटी लैक्स है, उसके ऊपर tax on sale at the rate ten percent, तो वो हुआ टू लैक्स, यानी कितना हुआ बेटा ये ट्वेंटी टू लैक्स। कितना हुआ ट्वेंटी टू लैक्स टोटल प्राइस। ये मेरी टोटल प्राइस हुई, जिसको एमआरपी भी कर सकते हो, एमआरपी इंक्लूसिव ऑफ प्राइसेस, ठीक है। आ, मैं आपको अभी बता देता हूँ, आईडीटी में सरचार्ज, GST पे सरचार्ज नहीं है, सरचार्ज इनकम टैक्स में है, GST में कोई सरचार्ज नहीं है, ठीक है। यहाँ पे <clears throat> उसके बाद में नेक्स्ट, अरे फालतू बातें मत करो, चलो यहाँ पे मेरे साथ डायरेक्ट टैक्स पे करना है तो आपका टोटल टर्नओवर बीस लाख रुपए लेस एक्सपेंसेस, आपको खर्च जो भी खर्चे होते हैं उसका डिडक्शन मिलता है। सैलरी एंड वेजेस, अब एक एक लिखते जाओ, आप लिख रहे हो ना मेरे साथ, एटलीस्ट नोटबुक में लिखो यार, आपने प्रिंट आउट नहीं निकाली होगी तो। सैलरी और वेजेस दो लाख रुपए, ओके, वो डिडक्ट करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस आपका जो एक लाख रुपए। उसके बाद में next printing and stationery, and stationery यहाँ पे एक लाख पचास हजार रुपये। उसके बाद में अदर एक्सपेंसेस तीन लाख पचास हजार रुपये और बैंक चार्जेस एक लाख रुपए। ये अगर आप डिडक्ट कर दो तो कितना आता है बताओ फटाफट, मेरे पास कैलकुलेटर है क्या? मेरे कैलकुलेशन वीक है बेटा, मेरे इंटरप्रिटेशन बहुत स्ट्रांग है, हाँ पहले ही कह दे रहा हूँ। माइनस दो और एक तीन चार साढ़े चार पाँच आठ नौ लाख होना चाहिए, माइनस नाइन लाख, इलेवन लाख आना है क्या? इलेवन लाख बिल्कुल सही है। मेरे कैलकुलेशन वीक है, हाँ, मेरे इंटरप्रिटेशन स्ट्रांग है। मुझे डीटी, आईडीटी और लॉ में CA Final लेवल पे तीनों सब्जेक्ट में अबव सेवेंटी फाइव थे, ठीक है, लॉ सब्जेक्ट में भी, डीटी में भी और आईडीटी में भी, ठीक है। इलेवन लैक्स ये आपका नेट प्रॉफिट आया।
ओके, और इस नेट प्रॉफिट पे लगेगा इनकम टैक्स, इस पे लगेगा आपका इनकम टैक्स। तो इनकम टैक्स का स्लैब वगैरह आपके आपकी फैकल्टी पढ़ाएगी, ओके, क्या स्लैब है क्या नहीं है। मैं अज्यूम, अज्यूम कर लेता हूँ, अज्यूम यहाँ पे 1,50,000 का आप इनकम टैक्स दे रहे हो, यानी बेसिक एग्जम्पशन, फिर 10%, 20% पर सरचार्ज वगैरह सब मिला के अज्यूम करते हैं कि आप इनकम टैक्स दे रहे हो। इस प्रॉब्लम से भी सिर्फ मुझे ये बताना है कि यहाँ इनडायरेक्ट टैक्स टोटल प्राइस पर लगता है, तो डायरेक्ट टैक्स जो है यहाँ पे नेट प्रॉफिट पर लगता है। दोनों का ऑब्जेक्ट अलग है। ये बिजनेस टैक्स है, तो ये ध्यान से देखिएगा, दोनों का ऑब्जेक्ट बहुत अलग है बेटा। ये बिजनेस टैक्स है तो ये ओके आपके इनकम पर टैक्स है, ट्रेजरी टैक्स है, ओके तिजोरी का टैक्स है, ओके तो दोनों अलग-अलग चलते हैं। ये ट्रांजैक्शन वाइज क्वांटिफाई होता है, तो ये जो है पीरियड वाइज क्वांटिफाई होता है। डन, आगे बढ़ो। तो चलिए अब डिफरेंस लिख लीजिए बेटा, नीचे जो दिया गया है, okay difference between direct and indirect tax. Okay तो चलिए कॉलम कीजिए, अब मैं डिफरेंस लिखा के देता हूँ, एग्जाम में आ सकता है डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स। चलो पहला डिफरेंस लिखो, यहाँ पे पहला डिफरेंस लिखो, it is payable, it is payable, पहला लिखो it is payable on income earning activity, income earning activity मतलब आप पहले वेल्थ टैक्स भी टैक्स, अभी वेल्थ टैक्स खत्म कर दिया, लेकिन वेल्थ भी इनकम टैक्स डायरेक्ट टैक्स ही था, वेल्थ टैक्स, तो जिससे भी आप पैसा कमाते हो ओके उस पर डायरेक्ट टैक्स लगता है। तो लिखो it is payable on goods और सर्विसेज, यही लिख दो also okay goods and services. It is normally called as, normally called as personal tax. Second, it is normally called as, called as business tax. Business tax नहीं, इनकम टैक्स भी बिजनेस पे लगता है आपके प्रॉफिट पे, लेकिन उसे वही है कि आपका नेट इनकम पर्सनल था, बिजनेस टैक्स।
ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट थर्ड लिखो, it is payable by person concern, person concern, it is payable by one person and transferable to another, another. The entire burden, burden is on ultimate consumer, is on ultimate consumer. Entire burden is on ultimate consumer. Next, fourth, it is progressive in nature, nature. Sir ये क्या होता है? Okay, progressive in nature, it is progressive in nature मतलब इनकम टैक्स बेटा आपका इनकम बढ़ेगा तो टैक्स लगेगा, जैसे जैसे बढ़ेगा, जैसे जैसे तिजोरी में पैसा आएगा वैसे वैसे हम निकालेंगे। लेकिन ओके, इनडायरेक्ट टैक्स ऐसा नहीं है। आज बिस्किट जो भी खरीदता है, अगर बिस्किट का GST रेट 18% है तो बेगर भी खरीदा तो भी 18% है, और कोई रिच क्लास मुकेश अंबानी ने भी खरीदा तो भी 18% है। चॉकलेट डेयरी मिल्क की मुकेश अंबानी जी इन्होंने खरीदी तो भी 28% का टैक्स है, बेगर ने भी खरीदा तो 28% का टैक्स है। इसलिए इनडायरेक्ट टैक्स एक तरह का रिग्रेसिव नेचर हो जाता है। रिग्रेसिव नेचर होता है मतलब क्या कि भाई वो आ, ये डिफ्रेंशिएट नहीं करता है, उतना ही बर्डन बेगर पे डालता है, पुअर क्लास पे डालता है, मिडिल क्लास पे डालता है, और उतना ही बर्डन रिच क्लास पे डालता है। इसलिए क्या हो जाता है, जो पुअर क्लास है या मिडिल क्लास है, ओके, ये, ये रिग्रेशन करते हैं फिर कि अरे यार, क्योंकि देखो आज 2 रुपए की पेट्रोल प्राइस अगर बढ़ गई तो रिच क्लास को फर्क नहीं पड़ता है 2 रुपए से या 1 रुपए से, लेकिन पुअर क्लास को फर्क पड़ जाता है, उसका मंथली बजट बिगड़ जाता है। तो इनडायरेक्ट टैक्स रिग्रेशन क्रिएट करता है, लेकिन इंडिया में उसको थोड़ा हैंडल किया है, अलग अलग स्लैब रेट बताया है, वो हम आगे देखेंगे। तो पर इंटरनेशनली ये प्रोग्रेसिव इन नेचर है, तो ये रिग्रेसिव इन नेचर है। It is regressive in nature, it is regressive in nature. उसके बाद में फिफ्थ, फिफ्थ और जगह नहीं होगी तो बेटा आपने वहाँ पे एक पेज अटैच कर देना, कुछ लीफलेट, डायरी के लीफलेट रखना कि कुछ एक्स्ट्रा लिखे और वहाँ अटैच कर दिया। ओके, मैंने नोट्स में अगर जगह दी है पर कहीं जगह कम पड़ जाए तो आपके पास लीफलेट होना जरूरी है, ठीक है। फिफ्थ लिखो, revenue is comparatively less, less, तो यहाँ पे revenue is more. Next, cost of collection of tax is, is comparatively more, comparatively more, तो यहाँ पे cost of collection, collection of tax is comparatively less, less. और आपको लिखना है तो एग्जाम्पल, डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल इनकम टैक्स, तो यहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल, एग्जाम्पल GST, एक्साइज, एक्साइज है बेटा आज भी है कुछ गुड्स पे, एक्साइज, वैट एक्सेट्रा। चलिए ये हमने यहाँ पे लिखा, ठीक है। चलिए तो ये डिस्कशन हमने यहाँ तक देखा। ये बेसिक बहुत इंपॉर्टेंट था जो हमने यहाँ डिस्कस किया, क्योंकि बहुत से लोग डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये सेशन को आज यहाँ एंड करते हैं। हम ऐसे स्लो चलेंगे, पर मेरी गारंटी बेटा जितना मैंने टाइम दिया उसमें मैं ख़त्म करूँगा, क्योंकि जितना बेसिक आप अच्छे से समझोगे आगे हम फास्ट चल सकते हैं। क्योंकि आपका, मुझे अभी आपका इंटरेस्ट क्रिएट करना है। एक बार इंटरेस्ट क्रिएट हो जाए ना, ओके, तो फिर, अ, आपकी ग्रास्पिंग ऑटोमेटिक बढ़ती है, चीज़ें कनेक्ट होती है, ठीक है।
<clears throat> रिग्रेसिव ऐसे है बेटा, रिग्रेसिव नेचर है। सवाल ये आपने कहा रिग्रेसिव मतलब क्या कि आज समझ लो बिस्किट पे 18% का टैक्स है, चॉकलेट पे 28% का टैक्स है, तो पुअर क्लास ले रहा तो भी 28% आता है और रिच क्लास ले रहा है तो भी 28% आता है। तो रिच क्लास को फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन पुअर क्लास को ये फर्क पड़ जाता है 28%। क्यों? क्योंकि वो रिग्रेशन क्रिएट होता है उसका कि यार ओके इतना बर्डन ओके मेरे पे। लेकिन इंडिया में ध्यान रखा है कि जो डेली नेसेसिटी ऑफ लाइफ है उसका रेट कम रखा है, ओके उसको बैलेंस किया है, रिग्रेशन को बैलेंस किया है, ठीक है। पाँच परसेंट रखा है, ट्वेल्व परसेंट रखा है, एटीन परसेंट, मैं आगे धीरे धीरे पढ़ाऊंगा, डोंट वरी, आगे मैं कवर करूंगा। ओके, तो ये था रिगार्डिंग टू यहाँ पे डिफरेंसेस। अब <clears throat> लाइव स्ट्रीमिंग के लिए जो भी स्टूडेंट सीरियस है, बिल्कुल बेटा आप मेरे पे छोड़ दो, आईडीटी में आपका इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट बना के रहूँगा, ये मेरा आपको एश्योरेंस है, मैं प्रॉमिस करता हूँ। Okay, don't worry for that. बस मैं इतना ही कहूँगा आपको कि लाइव स्ट्रीमिंग क्लासेस में जिसको भी रजिस्टर करना है, ओके, फिर से आपको कह दूँ, आप लाइव स्ट्रीमिंग में जब रजिस्टर करोगे तो आप हमारे चैनल पे जाइए। अभी बस टेस्ट जो डेमो है, आप अगर यहाँ पे गए वी स्मार्ट एकेडमी के वेबसाइट पे अगर आप जाते हो तो यहाँ पे हम्म, इंटर में जाइएगा और ये इंटर में जाकर यहाँ पे मुझे क्लिक कीजिएगा फॉर GST. GST के लिए जब आप क्लिक करोगे बेटा तो यहाँ पे डेमो के लिए एक टैब आएगा, CA inter GST live streaming testing setup आपको करना है। यहाँ जाके ओके हंड्रेड रुपीज़ का फीस रहेगा। ओके, ये हंड्रेड रुपीज़ का फीस आपको देना है। आई रिपीट, वो सेटअप वगैरह जो अभी रहेगा। और फिर हम कल से लाइव स्ट्रीमिंग भी चालू करेंगे आज। ओके, और ऐसा ही सेटअप डीटी का है, डोंट वरी, ऐसा ही सेटअप बेटा डीटी का है। एक बार आप मेरे से कंपेटेबल हो गए तो डीटी के सेटअप के लिए आपको दिक्कत नहीं जाएगी, सिर्फ दोनों की की अलग-अलग रहेगी। ओके, तो ऐसा ही सेटअप आपका डीटी का है, डीटी का अलग सेटअप रहेगा, आईडीटी का, लेकिन प्रिंसिपली दोनों की प्रोसीजर सेम रहेगी। ठीक है, तो हमारी टीम आपको असिस्ट करेगी। जैसे आप रजिस्टर्ड हो जाते हैं यहाँ क्लिक करके, यहाँ क्लिक करके जैसे ही आप रजिस्टर्ड हो जाते हो बेटा, तो हमारी टीम आपको पूरा ओके हेल्प करेगी आ, किस तरह से सेटअप करना है। और कल का सेशन हमारा 12 बजे से रहेगा, 12 से 1:30, आई रिपीट 12 टू 1:30 सेशन रहेगा। लेकिन 11:30 बजे जिसने भी लाइव स्ट्रीमिंग ऑप्शन लिया है, 11:30 बजे मैं सिर्फ लाइव स्ट्रीमिंग टेस्टिंग के लिए कनेक्ट होगा। फिर से एक बार कह देता हूँ, साढ़े ग्यारह बजे मैं लाइव स्ट्रीमिंग टेस्टिंग के लिए कनेक्ट होगा, यूट्यूब पे कनेक्ट नहीं होगा, पहले लाइव स्ट्रीमिंग पे। तो जहाँ जहाँ जिन स्टूडेंट ने इंस्टॉल कर लिया, मेरी टीम आपको असिस्ट करेगी। हम साढ़े ग्यारह से बारह तक लाइव स्ट्रीमिंग का ओके कोई दिक्कत जाती है मेरे तरफ से आपकी तरफ से, वो चेक करेंगे ओके, और फिर आप मुझे कंटिन्यू कर सकते हो। सेम बारह बजे आपको मैं लाइव स्ट्रीमिंग में भी दिखूंगा और सेम टाइम पे मैं यूट्यूब पे भी कनेक्ट होगा। अगर लाइव स्ट्रीमिंग में कोई दिक्कत जाती है तो यूट्यूब पे आप मेरा लेक्चर देख सकते हो और ओके मेरा लेक्चर होने के बाद आप हमारे आईटी टीम को कनेक्ट कर सकते हो कि क्या प्रॉब्लम जा रहा है, या ड्यूरिंग भी आप कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो एक बार फिर से कल से हमारे लेक्चर बारह से डेढ़ हो गए, ट्वेल्व टू वन थर्टी हो गए ओके। जो डेमो लेक्चर है, लाइव स्ट्रीमिंग आप टेस्टिंग कर लो बेटा, बहुत काम आएगा आपको लाइव बैच। और जिसका यहाँ जिन्होंने टेस्टिंग किया उसमें से सिलेक्शन होगा कि किसको ये लाइव स्ट्रीमिंग मिलेगी। बेटा प्रेम, मैं वही बता रहा हूँ, दोनों के ऑब्जेक्ट अलग अलग है। मैं आपके डाउट्स बाद में लेता हूँ, पर पहले ये आपको जो है मैंने क्लैरिफिकेशन दिया। कल साढ़े ग्यारह बजे मैं जिसने भी लाइव स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया उनसे कनेक्ट होगा और बारह बजे मैं दोनों के साथ कनेक्ट हो जाऊंगा यूट्यूब पे as well as live streaming. हाँ, मैं मेरे पास जो सॉफ्टवेयर है दोनों एक साथ पैरेलल पे कनेक्ट हो जाता है, लाइव स्ट्रीमिंग में भी कनेक्ट हो जाता है और यूट्यूब पे भी कनेक्ट हो जाता है। Is it clear? चलिए अब मैं आपके डाउट्स ले लेता हूँ, क्या क्या डाउट्स है। सर मैंने डीटी और आईडीटी का कॉम्बो लिया है, की जनरेट कर है बट इनक्रिप्टेड लेक्चर नहीं दिखते। बेटा अभी प्रोसेस में आज सॉल्व हो जाएगा, कल से हम इनक्रिप्टेड लेक्चर में जाएंगे। की जनरेट करके आगे क्या प्रोसीजर है आप हमारे आईटी टीम को कोऑर्डिनेट कीजिएगा, वो आपको बताएगी। कल साढ़े ग्यारह बजे हम टेस्टिंग करेंगे। ओके आमिश विधि सर, जिन्होंने पीडी और उनके भी अलग से रजिस्टर करना पड़ेगा लाइव लेक्चर के लिए। बेटा आपने पीडी भी लिया होगा तो सिर्फ लाइव टेस्टिंग के लिए आप जो है ओके आपको हंड्रेड, मेरे इसमें कोई एडिशनल चार्जेस नहीं, सिर्फ सेटअप के आपको ये ओके हंड्रेड रुपीज़ पे करके कनेक्ट हो जाओ। ओके टेस्टिंग सेटअप कर लो, बाकी आपको कोई एक्स्ट्रा देना नहीं है। आपने पीडी भी लिया होगा तो ओके, आपने पीडी लिया होगा तो आपको जैसे जितने व्यू दिए उतने इंटैक्ट रहेंगे, उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं। लाइव स्ट्रीमिंग कुछ स्टूडेंट्स के लिए एडिशनल फैसिलिटी है। प्रेम का क्वेश्चन है, आ, सर कंपनी पर टैक्स प्रॉफिट पर लगता है तो पर्सनल प्रॉफिट का इनकम करना रहा तो नहीं, वो दो बार टैक्स नहीं, दोनों के ऑब्जेक्ट अलग है बेटा, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स के ऑब्जेक्ट अलग अलग है। सर अकाउंट का लेक्चर, अब अकाउंट के लेक्चर्स आपको जय सर बताएंगे और डिटेल में उससे रिलेटेड बताएंगे। फास्ट ट्रैक बैच अभी नहीं है, अभी रेगुलर बैच है। चलिए तो बेटा बस लास्ट में इतना कहना चाहूँगा कि अगर आपको पसंद आया होगा तो आप लाइक का बटन जरूर दबा देना और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके, और मैं इतना कहूँगा कि यहाँ पे लाइक मेरे लिए नहीं बाकी सब स्टूडेंट्स के लिए। ओके, जो आपको पसंद आया होगा तो आप जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you, thank you to all of you. कल का लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, GST कैसे आया, क्या बैकग्राउंड हिस्ट्री थी वो मैं आपको बताऊंगा। तो दुनिया इधर की उधर हो जाए, आपने कल का लेक्चर करना है। सभी बंधनों को तोड़ के आपको कल मुझसे ज्वाइन होना है। तो बाय बोलो बच्चों। ओके चलिए बाय बेटा। मेरी इंक्रिप्टेड क्लासेस फेब में ही आएगी बेटा, 15 फेब के बाद ही आएगी। अभी सिर्फ डेमो लेक्चर है। सभी ग्रुप आप फर्स्ट ग्रुप ले सकते हो, फर्स्ट ग्रुप कोई आपको दिक्कत नहीं जाएगी। ठीक है, चलो यहाँ रुकते हैं बेटा। आप वी स्मार्ट के कॉल सेंटर पे आप कॉल कर सकते हो। चलो यहाँ रुकते हैं बेटा। बाय बेटा, बाय बोलो सभी, बाय बोलो। नाजमीन थैंक यू बेटा, थैंक यू, बाय।